Dear students, welcome back. एक छोटे से मिनी ब्रेक के बाद फिर से हम लोग UGC-NET के इस सीरीज को आगे बढ़ा रहे हैं और इस बीच में मुझे थोड़ी चिंता थी कि मैं बिजी हो गया हूं तो UGC-NET के जो एग्जाम देने वाले मेरे स्टूडेंट हैं शायद वो थोड़े निराश होंगे, लेकिन ऐसा फॉर्चुनेटली ऐसा हुआ कि UGC-NET टल गई है। आपको पता है अभी नेक्स्ट डेट आई भी नहीं है जो मुझे लास्ट इन्फॉर्मेशन है। तो जो मेरे स्टूडेंट एग्जामिनेशन ले रहे हैं इस इस महीने या अगले महीने, उनके लिए भी ये काफी इंपॉर्टेंट है और सबके लिए जो इवन नेक्स्ट ईयर भी पीजी एंट्रेंस टेस्ट देंगे मेरे स्टूडेंट या अभी कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम दे रहे हैं, असिस्टेंट प्रोफेसर के दे रहे हैं, उन सब के लिए ये जो वीडियो है वो काफी इंपॉर्टेंट होगा। इसी आशा के साथ शुरू करते हैं UGC-NET theme wise past year paper analysis of public administration. और जैसा मैंने पहले भी कहा है कि मैं पांच साइकिल के पेपर को एनालाइज कर रहा हूं फर्स्ट सीरीज में, फिर पीछे जाने की कोशिश करेंगे यदि समय मिला तो। सो let us begin. जैसा मैं कहता हूं कि आप सिलेबस को बार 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 पढ़ें, ये बहुत स्टूडेंट करते नहीं हैं और उसमें आप मिस करेंगे। आप Public Administration की बहुत लंबी है, मैं पढ़ नहीं रहा हूं, लेकिन जो इसमें मैंने रेड लाइन से दिया है वो मैंने कवर नहीं किया अपने वीडियोस में, बाकी मैंने किया है अधिकतर, डेवलपमेंट एडमिनिस्ट्रेशन भी नहीं किया, तो उनको पढ़ लीजिए और भी अच्छे सोर्सेज से बिल्ड कीजिए अपने कॉन्सेप्ट को। रैशनल चॉइस थ्योरी मैंने कवर नहीं किया लेकिन कई जगह बताया है, ये जुड़ा हुआ है पब्लिक चॉइस थ्योरी से, सोशल चॉइस थ्योरी से, उसको जान लीजिए। कंपैरेटिव Public Administration में केवल रिग्स का आपने पढ़ा है, लेकिन आपको काफी सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि यूके में कैसे है, यूएसए में कैसे है, स्विट्जरलैंड में, वो इसलिए आता है कि आपको कंपैरेटिव Public Administration पढ़ना है। इसके अलावा थ्योरी ऑफ लीडरशिप और मोटिवेशन भी मैंने नहीं पढ़ा है, उसको पढ़ लीजिए और कहीं से भी पढ़ लीजिए। इग्नू की जो यदि मिलती है मटेरियल तो बहुत जल्दी में आप बहुत चीजें पढ़ सकते हैं, उसको पढ़ लीजिए। ऑर्गेनाइजेशनल कम्युनिकेशन भी मैंने आपको नहीं पढ़ाया है, ये भी पढ़ लीजिए। चेस्टर बर्नार्ड मैंने बहुत अच्छा वीडियो बनाया है लेकिन आप लोगों ने उसको मिस कर दिया है, मुझे लग रहा है उसको मैं फिर से रीलॉन्च करता हूं। और मैरी पार्कर फोलेट भी, क्योंकि मैंने उसमें सिविल सर्विसेज लिख दिया था तो UGC-NET के स्टूडेंट लगता है उसे उन्होंने ओमिट कर दिया, क्योंकि इतने कम व्यू हैं, मुझे आश्चर्य होता है। उसको मैं फिर से रीलॉन्च कर रहा हूं, आप पढ़ लीजिए, वो बिल्कुल आपको UGC-NET में हिट करेगा, उसमें जो बातें लिखी हुई है। मैनेजमेंट बाय ऑब्जेक्टिव मैंने नहीं किया है ड्रकर का, तो वो भी कहीं से पढ़ लीजिए। बाकी जो है पॉल साइंस HELP वीडियो मैंने क्वेश्चन देके मैं आपको बोल रहा हूं कि 100% कवर करता है UGC-NET को, उसको एक बार, दो बार, तीन बार पढ़ लीजिए और बार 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 लौट के आइए सिलेबस पे और देखिए कि कौन सा टॉपिक या थीम छूट रहा है, उसको फिर से पढ़ लीजिए, बिल्ड कीजिए और कॉन्सेप्ट नोट बनाइए, नोट अपने से बनाइए, कॉन्सेप्ट नोट बनाइए। अब आइए हम लोग क्वेश्चन आंसर का दौर शुरू करते हैं। जैसा मैंने कहा पांच साइकिल मैंने लिया है, स्टार्ट करते हैं जून 2020 से, क्योंकि उसके बाद तो अभी तक कोई एग्जाम हुआ ही नहीं है। आपको पता है कि यूजीसी साल में दो बार एग्जाम लेती है, एक जून साइकिल कहते हैं, एक दिसंबर साइकिल। दिसंबर 2020 नहीं हो पाया कोरोना के चलते, वो मई 2021 के साथ उसको मर्ज कर दिया गया जून 2021, और दोनों को अक्टूबर में लेना था, वो पोस्टपोन हुई, फिर पोस्टपोन हो चुकी है, अभी भी वो उसका डेट पता नहीं है। तो ये सबसे लेटेस्ट जो क्वेश्चन है जो अक्टूबर 2020 में एग्जाम हुई थी उसको हम लोग डिस्कस करते हैं, और लास्ट जो होगी वो होगी जून 2018। तो ये 5 साइकिल हो गई। So let us begin. First question है, मैंने क्वेश्चन नंबर इसलिए लिया था क्योंकि आप जान पाए, आप भी मैच कर सकते हैं, इसके चलते थोड़ा लंबा हो गया है। अब यहाँ पे देखिए चेस्टर बर्नार्ड से फर्स्ट क्वेश्चन है, जो कि बिल्कुल जो वीडियो मैंने बनाया है उसको यदि आप देखेंगे तो आपको ये इजी लगेगा, और इसलिए मैंने इजी मार्क किया है। मैंने यहाँ मार्किंग भी कर दी है कि ये मेरे अनुसार से इजी, मीडियम, टफ में कौन सा है। A formal organisation according to Chester Barnard comes into existence when there are persons who are willing to coordinate action. ये आप फर्स्ट ही पढ़ेंगे ना तो आप यहाँ अटक जाएंगे। बाकी देखिए there are person with different goals and purpose. यदि दो पर्सन है या तीन है, सबका अलग अलग गोल है, वो कभी ऑर्गेनाइजेशन नहीं बन सकते हैं, तो ये नहीं होगा। देयर आर पर्सन्स, यहाँ देखिए spelling mistake, persons willing to communicate through informal channel. No, ये फॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन तो इनफॉर्मल चैनल ओनली, ऐसा एक्सट्रीम स्टेटमेंट एब्सर्ड होता है, याद रखिए, इसको काट दीजिए, ये ठीक से बना ही नहीं पाते हैं, एग्जामिनर जो है पेशेंस लूज कर जाते हैं और कुछ भी लिख डालते हैं। Executive is unwilling to handle the economy of institute, blah blah, बेकार की। मतलब इसमें आप देखेंगे ये इजी इसलिए है कि इन्होंने जो ऑप्शन जो बाकी दिए हैं 2 3 4 वो इतने बेकार हैं कि आप इसको छोड़ के कुछ कर ही नहीं सकते यदि आपको पता नहीं भी है तो। अब यहाँ आइए, मैंने अपने ही वीडियो से लिया है, ऑर्गेनाइजेशन चेस्टर बर्नार्ड डिफाइन करते हैं system of consciously coordinated personal activities और forces of two or more person. मतलब जब दो या दो से अधिक पर्सन अपने एक्शन को कोऑर्डिनेट करते हैं टुवर्ड्स ए कॉमन गोल, तब वो जो है ऑर्गेनाइजेशन बनता है, जान लीजिए। मतलब ऑर्गेनाइजेशन का इसेंशियल चेस्टर बर्नार्ड के अनुसार है कि there should be a common goal और कंसियसली कोऑर्डिनेटेड एक्टिविटी दो या दो से अधिक पर्सन का होना चाहिए। लोगों को पता है कि हमारा गोल अलग-अलग हो सकता है, लेकिन ऑर्गेनाइजेशन का गोल जो है वो सुप्रीम है और इंडिविजुअल अपने गोल को सप्रेस करता है। इस तरह से ऑर्गेनाइजेशन का जो फीचर बर्नार्ड के अनुसार जो है, it is a systemic arrangement of human affair. Of course cooperation होना चाहिए, रेजिमेंटेशन मतलब एक तरह रूल रेगुलेशन से आप बांध देते हैं ह्यूमन को, थोड़ा आप फ्रीडम को कर्टेल करते हैं उसमें। कलेक्टिव, कलेक्टिविज्म है, मतलब ग्रुप ज्यादा इंपॉर्टेंट है इंडिविजुअल से। डिटर्मिनिज्म है, मतलब कि आपको छोड़ नहीं दिया जाता है, मतलब ऑर्गेनाइजेशन जो है आपको एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में जो है ढकेलता है, मतलब आपके ऊपर सुपर इम्पोज करता है। और पर्सन जो है इंडिविजुअल, उसका डिसइंटीग्रेशन होता है, क्योंकि आपको वहाँ ईगो हर्ट होती है, आपका जो सोशल, अ, जो है, अ, पर्सन वो अलग हो जाता है ऑर्गेनाइजेशनल पर्सन से, एडमिनिस्ट्रेटिव मैन अलग हो जाता है सोशल मैन से। तो डिसइंटीग्रेशन एक पर्सन पर्सनालिटी का होता है बर्नार्ड के अनुसार।
सेकंड क्वेश्चन देख रहे हैं, 72 नंबर है जून 2020 साइकिल का, the concept of traditional authority involve. आपको पता है कि वेबर ने थ्री टाइप ऑफ अथॉरिटी दिया है, traditional, charismatic and rational legal. उन्होंने ये भी कहा है कि ट्रेडिशनल एंड कैरिस्मेटिक जो है वो प्री मॉडर्न एरा के लीडरशिप स्टाइल था। जो मॉडर्न एरा है या जिसको कहिए ब्यूरोक्रेटिक ऑर्गेनाइजेशन, उसमें ऑलवेज लीगल रैशनल अथॉरिटी होती है। ट्रेडिशनल अथॉरिटी क्या है, जो जन्म से, जैसे ट्राइबल चीफ होते हैं, वो मतलब बाय ट्रेडिशन जो है जो अथॉरिटी आपको आती है, जैसे कि हिंदू में है कि जो परिवार का मुखिया कौन होगा, तो जो मेल है और जो अर्निंग मेंबर है वो होता है मेन परिवार का मुखिया, उसकी अथॉरिटी होती है, वही घर का संचालक होता है। तो use of authority by virtue of their inherited status by person, यही मेन है। मतलब जो आप इनहेरिट करते हैं वो ट्रेडिशनल अथॉरिटी है। मान लीजिए कि ब्राह्मणों की अथॉरिटी क्या है, वो ट्रेडिशनल है, वो इनहेरिटेड है, वो एक बाय बर्थ है, कोई उन्होंने उसको एक्वायर नहीं किया है लाइफ टाइम में। तो ये सही। और देख लीजिए the exercise of power subject to rules and regulation, जब रूल्स रेगुलेशन हो गए तो रैशनल लीगल हो जाएगा, वो ट्रेडिशनल नहीं होगा। The use of power based on basis of magical quality, ये तो कैरिस्मेटिक हो सकता है, इसमें ट्रेडिशनल नहीं है, मैजिकल है। Use of power authority as per inherited status as well as extraordinary contribution to the, ये इन्होंने एज वेल एज कर दिया है ना, वो जस्ट आपको कंफ्यूज करने के लिए किया है। सही आंसर है ये, मतलब जो इनहेरिटेड स्टेटस। कैरिस्मेटिक क्या है, मतलब जो कि एक करिश्मा हो, जैसे मैजिक भी हो सकती है, आप में कोई स्पेशल सुपर नेचुरल पावर हो, उसके चलते जो अथॉरिटी आप में आती है, वो आप बहुत हैंडसम हैं वो भी हो सकता है, आप में बहुत बड़ा, जैसा साईं बाबा हैं तो करिश्मेटिक अथॉरिटी हो जाती है उस टाइप की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following factors did not contribute to the evolution of scientific management theory. आपको पता है टेलर ने साइंटिफिक मैनेजमेंट थ्योरी के मेन प्रोपोनेंट हैं, उन्होंने कई मतलब उसके लॉजिक दिए कि क्यों ये होना चाहिए, लेकिन उसमें से एक जो कि नहीं है उसका लॉजिक उसको डेवलप करने का। अब देखिए lack of effective standard of work, ये तो है ही, इसी चलते बनाया गया कि साइंस ऑफ वर्क हो, fine. Lack of clear understanding of worker management responsibility, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट था साइंटिफिक मैनेजमेंट थ्योरी डेवलप करने का, कि उसके पहले वर्कर और मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी का ठीक ठीक से बंटवारा नहीं था कि इसका क्या काम होगा, इसका क्या काम होगा, दोनों में काफी टेंशन चलता था। Rule of thumb based decisions by management, यही होता था, science not rule of thumb, ये मतलब साइंटिफिक मैनेजमेंट कहता है कि रूल ऑफ थंब मतलब जो जो आपके दिमाग में आता है, जो आपके कॉमन सेंस से आता है, उससे मैनेजमेंट का डिसीजन नहीं लेना, बल्कि साइंस बेस्ड डिसीजन लेना। तो ये सब जो है ये कंट्रीब्यूट करते हैं इवोल्यूशन ऑफ साइंटिफिक मैनेजमेंट में, उसके फैक्टर हैं। लेकिन अब यहाँ देखेंगे proper job design and economic incentive to worker. अब बताइए ये तो ये तो अच्छी बात है ना, ये कैसे कंट्रीब्यूट करेगा? इसी को लाने के लिए साइंटिफिक मैनेजमेंट लाया गया है। प्रॉपर जॉब डिजाइन हो और इकोनॉमिक इंसेंटिव हो, ये फैक्टर नहीं है साइंटिफिक मैनेजमेंट लाने का, उल्टी बात है, इसलिए ये गलत है, यही सही है। अब यहाँ पे मैं एडिशनल इंफॉर्मेशन आपको दे रहा हूँ कि जो वर्ड साइंटिफिक मैनेजमेंट जो है ये क्वाइन किया गया था लुइस ब्रांडिस के द्वारा, ये कई एग्जाम में पूछा गया है तो आप इसको याद कर लीजिए। लेकिन ये पॉपुलराइज किया गया टेलर ने जब साइंटिफिक मैनेजमेंट थ्योरी दिया तब वो पॉपुलराइज हुआ, लेकिन लुइस ब्रांडिस को भी याद रखिए। Who among the following has presented the incremental model of public policy? ये क्वेश्चन मैंने मीडियम इसलिए दिया है कि शायद आपने पढ़ा नहीं हो, लेकिन जैसे मैंने काफी चीजें इस पर पढ़ी है तो मेरे लिए इजी क्वेश्चन है, क्योंकि लिंडब्लॉम का नाम आते ही चार्ल्स लिंडब्लॉम, लिंडब्लॉम जो है वो incremental model of public policy आती है। अब यहाँ पे इंक्रीमेंटल मॉडल है क्या? बेसिकली इंक्रीमेंटल मॉडल का सबसे अच्छा एग्जाम्पल जो है बजट है। बजट में देखिए कोई प्रोग्राम है उसको 100 करोड़ पिछले साल दिया गया। आप देखेंगे कि बजट कैसे बनता है, वो टिंकरिंग होती है। बेसिकली मतलब क्या है कि उसमें कोई बहुत आमूल चूल जो है ना, बहुत सबस्टेंशियल चेंजेस लास्ट ईयर से नहीं होते हैं, वो थोड़ी बहुत अच्छा ठीक है इस आप प्रोग्राम के लिए 5% प्लस कर दो, इसके लिए 5% माइनस कर दो, यहाँ छोड़ दो जैसा है वैसा। तो ये इंक्रीमेंटलिज्म है। इंक्रीमेंटलिज्म एक और एस्पेक्ट को दर्शाता है कि जो भी अभी तक पॉलिसी बने हैं वो बहुत सोच विचार के बने हैं और उसका जो इम्पैक्ट है वही पता है हमें। तो एकदम सब कुछ बदल देने से बहुत डिफिकल्ट होगा, बस थोड़ा बहुत उस पॉलिसी को चेंज करो, वही समाज के लिए अच्छा है। ये कंजर्वेटिज्म जैसे आपको सोशल एस्पेक्ट में या इकोनॉमिक एस्पेक्ट में कंजर्वेटिज्म है, उसी तरह पब्लिक पॉलिसी में कंजर्वेटिज्म जो है वो इंक्रीमेंटल मॉडल होती है। Which of the following are the characteristic of prismatic model of F W Riggs? अब ये बहुत आसान क्वेश्चन है, क्योंकि यदि प्रिज्मेटिक मॉडल आपने थोड़ा भी पढ़ा तो आपको पता है कि उसने प्रिज्मेटिक सोसाइटी का तीन फीचर बताया है। एक फॉर्मलिज्म है, हेट्रोजेनिटी है और ओवरलैपिंग है। ये तीन उन्होंने बताया। ये ब्यूरो ऑफ ऑफिस तो ऐसे ही उन्होंने कुछ चौथा देना था तो दे दिया उन्होंने। अब इसमें चूंकि एक ही गलत, मतलब तीन सही है तो इसका ए बी सी करके आंसर होगा, ये मैंने यहाँ हटा दिया है, एबीसी होगा। अब देखिए फॉर्मलिज्म, फॉर्मलिज्म, हेट्रोजेनिटी और ओवरलैपिंग होता क्या है। फॉर्मलिज्म का मतलब है कि किताबों में कुछ लिखा है लेकिन जो ब्यूरोक्रेट है या एडमिनिस्ट्रेटर है वो अलग ही बिहेव कर रहा है, ये फॉर्मलिज्म है। फॉर्मल का इज्म मतलब केवल जैसे रिचुअल का इज्म, केवल रिचुअल है उसका कोई मायने नहीं है, रूल रेगुलेशन है उसका कोई मायने नहीं है, फॉर्मलिज्म। हेट्रोजेनिटी का आ, मतलब ये है कि काफी मतलब वेरिएबिलिटी है, काफी वेरिएबिलिटी, एक ही साथ जो है नीचे बैलगाड़ी चल रही है ऊपर हवाई जहाज उड़ रहा है, एक ही जगह पे कहीं खाप पंचायत हो रही है, कहीं पार्लियामेंट बैठी हुई है दस, दस माइल दूर। इस टाइप की जो समाज में जो कैरेक्टरिस्टिक होती है, हेट्रोजेनिटी होती है। एंड ओवरलैपिंग मतलब होता है कि एक ही जो स्ट्रक्चर है, मतलब समाज में स्ट्रक्चर मतलब क्या होता है, जैसे ऑर्गेनाइजेशन है, इंस्टीट्यूशन है, या इवन पैटर्न बिहेवियर एंड जो रिलेशनशिप का जो स्ट्रक्चर बन जाता है वो भी सॉफ्ट स्ट्रक्चर, वो एक ही स्ट्रक्चर कई फंक्शन कर रहे हैं, मतलब स्ट्रक्चर और फंक्शनलिज्म के बेसिस पे ओवरलैप है। जैसे मान लीजिए कोई राजपूत सोसाइटी है, क्षत्रिय सोसाइटी, हॉस्पिटल चला रहा है, स्कूल चला रहा है। अब एजुकेशन के फील्ड में भी और, अ, मतलब कि हेल्थ केयर में भी और सोशल वर्क में भी एक ही स्ट्रक्चर जो एक कास्ट बेस्ड है वो, अ, काम कर रहा है, तो ये ओवरलैपिंग है। तो ओवरलैपिंग फॉर्मलिज्म, हेट्रोजेनिटी, ये तीन जो है ये एफ डब्ल्यू रिग्स के प्रिज्मेटिक मॉडल के कैरेक्टरिस्टिक हैं, उसको याद कर लीजिए यदि नहीं पता है तो। Which of the following are associated with the notion of governance? अब ये एक अर्बिट क्वेश्चन है और मुझे लगता है इसमें, इसमें कुछ क्वेश्चन जो है डेफिनेटली कुछ उटपटांग है, उसको चैलेंज किए जाने चाहिए होंगे उस समय में। गवर्नेंस जो है एक, अ, वर्ल्ड बैंक 1994 में रिपोर्ट लाती है, उससे गवर्नेंस का, अ, जो, जो थीम है वो मेन स्ट्रीम में आ जाता है। गवर्नेंस को गवर्नमेंट से अलग किया गया। गवर्नेंस वो है कि किसी भी सोसाइटी में, नेशन ले लीजिए, कैसे पावर को एक्सरसाइज किया जाता है, कैसे एजेंडा सेट किया जाता है, कैसे डिसीजन मेकिंग की जाती है और कैसे मिलजुल करके समाज अपनी समस्याओं को सुलझाता है, ये गवर्नेंस है। उसमें जो गवर्नमेंट है या स्टेट है वो बहुत बड़ा एक्टर है, लेकिन वही सोल एक्टर नहीं है। उसमें एनजीओ जुड़ते हैं, उसमें सोशल मूवमेंट आते हैं, पब्लिक ओपिनियन आते हैं, नॉन गवर्नमेंटल बहुत सारे और ऑर्गेनाइजेशंस आते हैं, मल्टीनेशनल कॉर्पोरेशन भी आ सकते हैं, कंपनीज आ सकती हैं, कॉर्पोरेट वर्ल्ड, और सब मिल करके जो है वो सोसाइटी में डिसीजन मेकिंग करते हैं, पावर एक्सरसाइज करते हैं और प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं। जैसे अभी कोरोना काल में हुआ, आपने देखा होगा कि गवर्नमेंट के बूते में नहीं रह गया, तो गवर्नेंस जो है गवर्नमेंट से बड़ा है। अब इतना जानने के बाद आप यदि देखिए कि, uh, following associated with notion of government, अब यहाँ सब डेमोक्रेसी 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 है, तो कंपिटिटिव डेमोक्रेसी मतलब ठीक है आप जानते हैं, मतलब जहाँ पे कि डेमोक्रेसी जो है वो कम्पीट करते हैं, कई कई एस्पेक्ट में कम्पीट कर सकते हैं। Participatory democracy, of course participatory govern जो है पार्टिसिपेशन होना पीपल का, पब्लिक का, अदर एक्टर का, ये गवर्नेंस का बहुत बड़ा है, तो पार्टिसिपेटिव डेमोक्रेसी होगी। डेमोक्रेटिक एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो भी गवर्नेंस की तरफ जाता है, चेंज ओरिएंटेड डेमोक्रेसी भी जाता है, लेकिन यहाँ केवल दो ही सही है। और इन्होंने जो है शायद डेमोक्रेटिक, अ, मतलब कंपिटिटिव डेमोक्रेसी और इन्होंने पार्टिसिपेटरी डेमोक्रेसी कहा है। मुझे नहीं पता कि ये इन्होंने क्यों छोड़ दिया है इसको, जबकि चेंज ओरिएंटेड भी, मतलब ये कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, आप इसका ऑफिशियल आंसर देख लीजिए, but I am not happy with this, ये है इसमें इसलिए क्वेश्चन मार्क किया है। Anyways, which of the following statement are true about the concept of governance? फिर बैक टू बैक गवर्नेंस पे पूछ रहे हैं, लेकिन इसमें कोई कंफ्यूजन है नहीं, क्योंकि यहाँ देखिए एक ट्रिक भी मैं आपको बता रहा हूं। अभी आप पढ़ेंगे यहाँ पे तो it is the manner in which power is exercise, ये एकदम कोर है गवर्नेंस का, एक समाज में पावर कैसे एक्सरसाइज होता है, एजेंडा कैसे सेट होता है, डिसीजन कैसे लिए जाते हैं। तो सी होना मस्ट है, जिसमें सी है वही सही होगा, तो सी इसमें है, सी इसमें है, सी इसमें है, तो ये खत्म हो गया, एलिमिनेट हो गया।
अब यह है governance and government are same thing, no, यही सबसे बड़ा डिफरेंस है कि governance is different from government, जो मैंने अभी आपको बताया। तो डी नहीं होगा, तो जिसमें डी है उसको काट दीजिए, इसमें डी है, इसमें डी है, अब क्या बचा, एक ही ऑप्शन बचा A B C, your problem is solved. तो ये ट्रिक है एलिमिनेशन के मेथड से आप कैसे निकालते हैं। ये जो है मीडियम मैंने दिया है, किसी को आसान भी लग सकता है। पॉलिसी साइंस के जनक जो है हैरोल्ड लैसवेल हैं, ऑफ कोर्स डी लर्नर के साथ उन्होंने किया है तो ठीक है, लेकिन हैरोल्ड लासवेल होते ही आप ए को जो है थ्री से मैच करेंगे। तो अब ए को थ्री से करेंगे तो आपका सीधा ही जो है वो क्वेश्चन बन गया। तो इसलिए मैं इसको आसान मानता हूं कि ए का थ्री। अब उसके आपको आगे देखने की जरूरत ही नहीं है, लेकिन जस्ट फॉर योर नॉलेज कि बी का फोर है तो प्रिंसिपल ऑफ Public Administration जो है वो विलॉगबी ने ये बुक लिखा है, ये सेकंड टेक्स्ट बुक है Public Administration का, याद रखिए। फर्स्ट जो है वो एल डी वाइट ने लिखा था स्टडी ऑफ Public Administration. फिर एडमिनिस्ट्रेटिव बिहेवियर नाम की बुक का ध्यान आते ही आपको हर्बर्ट साइमन याद आना चाहिए। और रॉबर्ट डहल ने एक बहुत इंपॉर्टेंट बुक लिखी थी जो बहुत एग्जाम में पूछा जाता है, the science of Public Administration three problem. इस बुक के बारे में थोड़ा बहुत जान लीजिए, मैं थोड़ा सा बता देता हूँ। रॉबर्ट डहल ने इस बुक में कहा है कि Public Administration को साइंस मानना बहुत डिफिकल्ट है, जो प्रिंसिपल्स ऑफ Public Administration है वो साइंटिफिक नहीं हो सकते हैं। उसका कारण उन्होंने बोला कि Public Administration में ये तीन चीजों को आप ओमिट नहीं कर सकते हैं। एक है वैल्यूज, मतलब एक इंडिविजुअल या एक सोसाइटी क्या वैल्यू को चेरिश करता है, होल्ड करता है, वो अलग अलग सोसाइटी में अलग अलग होते हैं, अलग अलग पर्सन के लिए अलग अलग होते हैं। ऐसे में कोई यूनिवर्सल जो है साइंटिफिक रूल बनाना एडमिनिस्ट्रेशन के लिए इम्पॉसिबल है। साइंस का मतलब क्या है? न्यूटन का लॉ जो है कोई वैल्यू नहीं जानता, ग्रेविटी है कोई वैल्यू नहीं जानता, कोई उसको बिहेवियर से मतलब नहीं है। पत्थर कहीं भी गिराइएगा लंदन में चाहे इंडिया में, एक ही तरह बिहेव करेगा। ऐसा नहीं कि लंदन में ऊपर भाग जाएगा और इंडिया में नीचे आ जाएगा, लेकिन ह्यूमन अलग अलग होंगे। यदि लंदन में किसी को आप आवाज दिला के, दे के बोलिए दोस्त करीब आओ तो आपके करीब आएगा, सोमालिया में बोलेंगे दोस्त करीब आओ तो आपको पलट के गोली भी मार सकता है। तो बिहेवियर जो है ह्यूमन का अलग अलग होता है एक ही तरह के सिचुएशन में, तो इसलिए Public Administration साइंस होना डिफिकल्ट है। कल्चर भी जो है कल्चरली इतना डिस्टिंक्ट है पूरा जो वर्ल्ड है, और उसमें अलग अलग वैल्यू जो है हम उसको चेरिश करते हैं। कल्चर से भी डिटरमिन होता है Public Administration, रिग्स ने कैसे बताया। तो रॉबर्ट डल कहना है कि वैल्यू, बिहेवियर, कल्चर के चलते ये तीन प्रॉब्लम है Public Administration का, इस, इसके चलते इसका साइंस डेवलप करना बहुत डिफिकल्ट है। वैसे अपने इस बुक में उन्होंने उसको कैसे साइंस डेवलप किया जाए इस पर भी विचार किया है। Next question, given below two statement. अब जानते हैं रीजन एजर्सन, इसका जो नाता है ये आपको पता है कि हर एग्जाम में प्रॉब्लम है। इसमें यहां तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं है कि ट्रू फॉल्स है, लेकिन आगे देखिए मैं आपको बताऊंगा क्या समस्या है इसमें।
रीजन रिजर्शन, आपको पता है कि इसमें दो स्टेटमेंट होते हैं, दोनों को पहले तौलना होता है कि सही या गलत है कि नहीं अपने आप में। The idea of governance, third question governance पे याद रखिए, the idea of governance gained in prominence by connoting, connoting मतलब डिनोटिंग या giving meaning, connoting a plurality of roles rules in place of states monopoly. ये ठीक है, अपने आप में सही है, ट्रू है। The idea of governance owes its origin to World Bank, ये भी अपने आप में ट्रू है। वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट थी, आप देख लीजिए यहाँ वर्ल्ड बैंक रिपोर्ट ऑफ 1994, इसका नाम था world development report 1994, infrastructure for development. इस रिपोर्ट को कभी मत भूलिएगा। इस रिपोर्ट में जो है गवर्नेंस की भी बात आई, गुड गवर्नेंस की भी बात आई वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट में, तो ये अपने आप में सही है। अब प्रॉब्लम क्या होती है कि ये भी सही है, ये भी सही है, लेकिन ये जो स्टेटमेंट रीजन है क्या इसको कोई एक्सप्लेन कर रहा है? ऐसा कुछ लगता नहीं है कि एक्सप्लेन कर रहा है, लेकिन इसका आंसर होगा आपको ए। ये एक समस्या आगे चल के आप देखेंगे कि अचानक एक साल में ये लोग ठीक हो गए UGC-NET और इसको जो है बी करने लगे। बी मतलब होता है कि बी ऑप्शन, मतलब मैंने यहाँ ऑप्शन काट दिया है जगह कमी के चलते। बी ऑप्शन है कि both assertion and reason statement are correct and but reason does not explain A. तो ये ये मेरे अनुसार से बी होना चाहिए, इसका आंसर है ए। और मैं हमेशा कहता हूं कि प्ले सेफ, यदि थोड़ा बहुत भी रीजन इससे मिलता जुलता है तो ए मारिए, मन में दुख होते हुए भी कि ये ए नहीं बी होना चाहिए। अब स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन में कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि यहाँ पे केवल ये आपको तोलना होता है कि अपने आप में स्टेटमेंट ट्रू है या फॉल्स है, बस। इसमें एक्सप्लेनेशन का प्रॉब्लम खत्म हो जाता है, इजियर हो जाता है। चेस्टर बर्नार्ड से दूसरा क्वेश्चन है, Chester Barnard defined organisation as a system of consciously coordinated activity of two or more person. अभी जस्ट आपने देखा ये डेफिनेशन उस क्वेश्चन के थ्रू आपने देखा तो ये तो ट्रू है। Chester Barnard supported the view point that man, यहां भी देखिए spelling mistake, that man is mainly motivated by economic incentive. ये यदि आपने चेस्टर बर्नार्ड पढ़ा है जैसे मेरे वीडियो से या कहीं से भी, तो आपको पता होगा कि ये फॉल्स है। चेस्टर बर्नार्ड कहते हैं कि केवल इकोनॉमिक इंसेंटिव मोटिव से जो है कोई भी एम्प्लॉय मोटिवेट नहीं होता, उसको और बहुत सारे इंसेंटिव जो है चाहिए होता है, मतलब ईगो सेटिस्फेक्शन होता है, उसका फुलफिलमेंट होता है, उसको वहां पे अपनी पर्सनैलिटी फुलफिल्ड लगती है, काफी चीजें और भी होती है जो साइकोलॉजिकल मोटिव जो होते हैं, नॉन इकोनॉमिक इंसेंटिव भी होते हैं, सोशल मोटिव होते हैं। तो इसीलिए ये फॉल्स है, ये ट्रू है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा कि statement one is correct but statement two is incorrect. अब यहाँ पे आइए एक एडिशनल इंफॉर्मेशन कि चेस्टर बर्नार्ड ने ये कहा था इसी बेसिस पे कि किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को कंट्रीब्यूशन सेटिस्फेक्शन इक्विलिब्रियम मेंटेन करना पड़ेगा। मतलब क्या है कि एक एम्प्लॉय कंट्रीब्यूट करता है, वो बर्डन लेता है, टेंशन लेता है, आपके ऑर्गेनाइजेशन में कंट्रीब्यूट करता है, और उसको सेटिस्फेक्शन मिलती है, पैसा मिलता है, इज्जत मिलती है, सोशल एंड अदर जो इंसेंटिव होती है, इकोनॉमिक एंड नॉन इंसेंटिव। अब यदि कंट्रीब्यूशन मान लीजिए इतना है, इतना, और आपका उसको जो सेटिस्फेक्शन है या इंड्यूसमेंट है वो आपको इतना मिला, तो एम्प्लॉय हमेशा दुखी रहेगा, छोड़ के भाग जाएगा। लेकिन उल्टा भी होगा, मान लीजिए कि आपको उसने कंट्रीब्यूट इतना कर रहा है और उसको बेनिफिट इतना मिल रहा है, तो वो हमेशा काम करता रहेगा, लेकिन एम्प्लॉयर दुखी रहेगा, उसको लात मार के भगाने की कोशिश करता रहेगा। तो ऐसे में किसी ऑर्गेनाइजेशन में स्टेबिलिटी के लिए क्या जरूरी है, कंट्रीब्यूशन सेटिस्फेक्शन इक्विलिब्रियम होनी चाहिए, मतलब ये दोनों बराबर होना चाहिए। जितना एक एम्प्लॉय कंट्रीब्यूट करता है उतना ही उसको इंड्यूसमेंट या इंसेंटिव मिलनी चाहिए। यदि ये दोनों बराबर है तो हमेशा जो हैप्पीली ऑर्गेनाइजेशन भी उसको बनाए रखेगा, कभी निकालेगा नहीं, और एम्प्लॉय भी मन से जो है ऑर्गेनाइजेशन को कंट्रीब्यूट करता रहेगा। अब एक साइकिल खत्म होती है, अब दूसरे साइकिल पे जाते हैं, दिसंबर 2019 साइकिल पे। Who defined public administration as the art and science of management applied to the affairs of state? इस तरह के क्वेश्चन मैं हमेशा डिफिकल्ट आंकता हूं क्योंकि ये किसने कहा, ये सबसे अर्बिट क्वेश्चन होता है। आप इसकी तैयारी नहीं कर सकते हैं जब तक कि आप इस क्वेश्चन को पहले देखे हुए हैं तो मुस्कुराइए, नहीं देखे हुए हैं तो जस्ट आप गेस कर सकते हैं या छोड़ सकते हैं। वैसे जो है ये कहा है ड्वाइट वॉल्डो ने। वॉल्डो के बारे में आपको पता होना चाहिए कि ये न्यू Public Administration के जनक हैं। फर्स्ट मिनोब्रुक कॉन्फ्रेंस इन्होंने और फ्रैंक मैरिनी ने मिलकर किया था। ड्वाइट वॉल्डो जो है वो Public Administration में वैल्यू को लाना चाहते थे, जिसको कि फैक्ट से जो है वो एक तरह से सिंथेसाइज करना चाहते थे। साइमन से उनका, हर्बर्ट साइमन से उनका, यहाँ साइमन है, उनसे हमेशा उनका द्वंद रहा, कंफ्लिक्ट रहा, जो फैक्ट और वैल्यू को सेपरेट करना चाहते थे। तो ड्वाइट वॉल्डो एक छोर पे थे और साइमन एक छोर पे थे। इनका कहना था वॉल्डो का कि बिना वैल्यू के जो है Public Administration का कोई मायने नहीं है। तो ये उन्होंने ही कहा था, art and science. The sequencing of communication process in organisation, ये डिफिकल्ट इसलिए है क्योंकि कम्युनिकेशन यदि आप पढ़ेंगे भी तब भी इसमें कंफ्यूज कर जाएंगे। देखिए सेंडर तो होना चाहिए शुरू में, तो ये गलत, ये इसको आप हटा दीजिए। सबसे पहले सेंडर होगा। सेंडर जो है वो पहले मैसेज भेजने से पहले इनकोड करेगा, तो इनकोडिंग होगी। जैसे कि अभी मैं आपको जो मैसेज भेज रहा हूं तो मैं उसको हिंदी और इंग्लिश में इनकोड कर रहा हूं अपने थॉट को, मैं सेंडर हूं, इनकोड कर रहा हूं। फिर वो मैसेज बनती है, जो यहाँ पे विजुअल और ऑडियो दोनों है, मैसेज है। और फिर एक चैनल है, चैनल मतलब कि जैसे यूट्यूब है एक चैनल है, मीडियम है इंटरनेट, तो चैनल है। तो ये ठीक है, सही है, लेकिन इसमें एक रिसीवर भी होता तो अच्छा होता, जो इसमें नहीं है, तो ये सही है। बाकी हम देखेंगे कि सब उल्टा सीधा है। जैसे सेंडर है, इनकोड कर रहा है, यहाँ तक सही है, लेकिन डिकोड तो रिसीवर करता है। ये रिसीवर पहले होगा, जैसे आपको मिला फिर आप डिकोड करते हैं उसको, तो ये गलत हो गई। सेंडर मैसेज नहीं भेजेगा बिना इनकोड किए हुए, तो ये गलत हो गई, इसलिए सही फोर है। Difficult.
लेकिन अच्छा क्वेश्चन, सॉरी मैं पिछले स्लाइड के बारे में बोल रहा हूं, आप सोच रहे होंगे सर क्या बोल रहे हैं, अच्छा question. Okay, let us see this slide. Who defined leadership as the ability of a manager to induce subordinate to work with zeal and confidence? जहां भी आपको लीडरशिप में जील वर्ड आए, जील, बस आप कून्स एंड ओडेनल को मारिए, इनके अलावा जील वाला आपको कहीं मिलेगा नहीं। बस ये ट्रिक मैं बता देता हूं। वैसे यदि आपने पढ़ा है लीडरशिप स्टाइल, लीडरशिप थ्योरी जो आपके सिलेबस में है, तो आपको ये क्वेश्चन आसान लगेगा, नहीं पढ़ा है तो ये डिफिकल्ट है, इसलिए मैं डिफिकल्ट दिया हूं। मैं अपने व्यू से बोल रहा हूं क्योंकि मैंने आपको पढ़ाया नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, name the editor of the book towards a new public administration the Minnowbrook perspective. ये गलत है, यहाँ पे मिनोब्रुक केवल लिख दिया है, असली नेम जो है वो ये है। और ये मैंने आपको बताया कि फ्रैंक मैरिनी 1971 में ये बुक लिखते हैं आफ्टर मिनोब्रुक कॉन्फ्रेंस जो कि 1968 में होती है, और इसी कॉन्फ्रेंस से जो है निकल के आता है न्यू Public Administration, और ड्वाइट वॉल्डो के साथ इन्होंने फ्रैंक मैरिनी ने ये कॉन्फ्रेंस को आयोजित किया था। तो ये बहुत आसान क्वेश्चन है, इसलिए मैंने इजी दिया है, क्योंकि यदि मैंने मेरी आपने एंट्रेंस गाइड पढ़ी हो या कहीं भी डिस्कशन, तो मैंने कम से कम एक दर्जन बार ये कहा है कि फ्रैंक मैरिनी ने ये बुक लिखा था 1971 में। Which of the following types of policy evaluation lay emphasis on determining the success level in achieving its basic objective? मतलब जो पॉलिसी का जो बेसिक ऑब्जेक्टिव है वो कितना फुलफिल हुआ, वो कौन सा इवैल्यूएशन मेथड करता है। ये अंग्रेजी का क्वेश्चन है, इसमें कोई पॉलिसी जाने की जरूरत नहीं है। आप देखिए प्रोग्राम स्ट्रैटेजी इवैल्यूएशन, तो ये तो उसकी स्ट्रैटेजी का इवैल्यूएशन है। अब यहाँ ये प्रोग्राम का इंपैक्ट इवैल्यूएशन है, यही तो इंपैक्ट इवैल्यूएशन ही तो उसके बेसिक ऑब्जेक्टिव का इवैल्यूएशन होगा। मान लीजिए कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी है, तो उसका जो बेसिक ऑब्जेक्टिव क्या है कि चिल्ड्रन का मान लीजिए कि आईक्यू लेवल बढ़ा देना है, तो उसका इंपैक्ट क्या हुआ, आउटकम क्या हुआ, उसका यदि इवैल्यूएशन करेंगे तो उसके बेसिक ऑब्जेक्टिव में कितना वो सफल हुआ अचीव करने में, वही जानेंगे। इसलिए यही सही है। प्रोजेक्ट मॉनिटरिंग थोड़ी उसे पूछ पता चलेगा कि उसका बेसिक ऑब्जेक्टिव पूरा हुआ। कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस से भी उतना पता नहीं चलेगा। जब यहाँ आपको एक ऑप्शन है प्रोग्राम इंपैक्ट इवैल्यूएशन, तो ये तो अपने आप में ही इसने आंसर ही दे दिया है कि इंपैक्ट इवैल्यूएशन है, बाकी और किसी में है ही नहीं, इसलिए यही आंसर सही है। इसलिए मीडियम मैंने दिया, इजी भी कह सकते हैं। अब आइए रिग्स पे दूसरा क्वेश्चन है, Riggs fused model is based on. आपको पता है उन्होंने तीन टाइप के सोसाइटी का जिक्र किया, फ्यूज्ड जिसको उन्होंने एग्रेरिया कहा, एग्रीकल्चरल, अभी भी वो ट्राइबल एग्रीकल्चरल है, जो प्रिज्मेटिक जो ट्रांजिसिया ट्रांजिशन कहा उन्होंने, मतलब कि जो ट्रांजिशन में अभी है, और एक इंडस्ट्रियलाइज इंडस्ट्रिया कहा उन्होंने, जिसको कह सकते हैं आप डिफ्रैक्टेड या रिफ्रैक्टेड, जो टोटली जिसमें कि फंक्शन और स्ट्रक्चर बिल्कुल अलग अलग हो गए हैं। मतलब सेवन लाइट जो है ऐसे गुजरता है और सेवन कलर में जो है डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। तो ये जो है रिग्स का है, ये ये जो है ट्रांजिसिया है, ये एग्रेरिया है, और ये जो है डिफरेंशिया है, या सॉरी इंडस्ट्रिया है, ये डिफरेंशिया है। मतलब यह है कि इसमें स्ट्रक्चर फंक्शन अलग अलग हो गए हैं। यहाँ पे जहाँ पे जो फ्यूज सोसाइटी है उसमें एक ही स्ट्रक्चर हर फंक्शन करता है और यहाँ पे अब बटने की जो है प्रोसेस शुरू हो गई है, पूरी तरह बटी नहीं है, ये ट्रांजिशन फ़ेज़ है और प्रिज्मेटिक सोसाइटी है। अब fused model is based on, तो फ्यूज्ड मॉडल आप देखेंगे तो एग्री एग्रीकल्चर पे एग्रेरिया है, अटेनमेंट अभी रुक जाइए, डोमिनेशन ऑफ रॉयल फैमिली ऐसा ही है क्योंकि एक वहां पे किंग होता है, वही सारा फंक्शन, वही जज है, वही एजुकेशन भी चलाता है, वही लॉ भी बनाता है। Economic system based on barter system, of course अभी तो वो मतलब फ्यूज सोसाइटी जो है वो रूरल, एग्रीकल्चरल और ट्राइबल सोसाइटी है, तो उसमें बार्टर सिस्टम है। अटेनमेंट वैल्यू, चूंकि यहाँ पे आप देखिए इसमें तीन ही ऑप्शन सही है मैक्सिमम, दो या तीन, तो सभी सही नहीं है, तो एक आपको गलत करना है। यदि आपको तीन मिल गया तो इसको सीधा ही गलत कर लीजिए बिना ज्यादा दिमाग लगाए हुए। लेकिन यदि आपको जानना है कि अटेनमेंट वैल्यू इन सोसाइटी क्या होता है, तो इंडिया में जैसे है अटेनमेंट मतलब ये होता है जैसे कि UGC-NET आपने पास कर लिया तो आपने एक लेवल अटेन किया, कोई एग्जामिनेशन सिविल सर्विसेज पास किया तो आपने अटेन किया, उस अटेनमेंट के बेसिस पे आपको समाज में जो रोल, पोजीशन, इज्जत, आपको आईएएस बना दिया जाता है, आपको प्रोफेसर बना दिया जाता है। अब ये चीजें कई समाज में नहीं होती है, वहां पे अचीवमेंट जो आपका होता है डे टू डे जो आप कर रहे हैं अभी तुरंत रिसेंट अचीवमेंट और आपका डोमेन नॉलेज, उसके बेसिस पे आपको कुछ बनाया जाता है। ये नहीं कि आपने UGC-NET दो साल पहले कर लिया है तो अभी भी आप प्रोफेसर बन गए, तीन साल पहले आपने आईएएस किया है तो आप कलेक्टर तीन साल बाद बन गए, बस एक एग्जामिनेशन, उसको अटेनमेंट वैल्यू इन सोसाइटी बोलते हैं। मतलब एक पर्टिकुलर चीज आपने अटेन एक टाइम में कर लिया, एक आहरता, और उसी से आपको समाज में आगे वैल्यू मिलती है। वो नहीं होता, ये ये प्रिज्मेटिक सोसाइटी में होता है। प्रिज्मेटिक सोसाइटी में अटेनमेंट बेस्ड वैल्यू होता है, और जो टोटली डिफ्रैक्टेड सोसाइटी है, जो एडवांस सोसाइटी है, उसमें अचीवमेंट बेस्ड वैल्यू होता है सोसाइटी में। तो ये गलत है। तो इसमें क्या बन गया, ए सी डी। अब जो भी इसमें ए सी डी होगा मान लीजिए। Which are the themes in new public management? ये आसान क्वेश्चन होना चाहिए क्योंकि न्यू पब्लिक मैनेजमेंट मैंने कई बार पढ़ाया है। ये प्राइवेट सेक्टर के स्टाइल से पब्लिक सेक्टर को चलाना है, परफॉर्मेंस मेजरमेंट है, टारगेट देनी है एंड मतलब डिविजनलाइज करनी है, मतलब ए, एक तरह से परफॉर्मेंस ओरिएंटेड कह लीजिए प्रोग्राम, उस, उसको इवेल्युएट करना है, डिफरेंशियल पे देने की बात होती है, जिस तरह कंपनी जैसे चलती है प्राइवेट वैसे सरकार को चलाना। तो new adoption of private sector practices होगा, improve reporting and monitoring mechanism होगा, परफॉर्मेंस टारगेट होंगे, लेकिन adoption of public sector practice, अब देखिए यहां आकर के जो है, जो कह सकते हैं ना कि कुछ एग्जामिनर का दिमाग, सेटर का दिमाग जो है वो फ्यूज कर गया या सटक गया, मतलब वो अचानक, अब न्यू पब्लिक मैनेजमेंट का एंटीथेसिस है कि adoption of public sector practice, adoption of private sector practice है, तो ये इतना एब्सर्ड है, तो ए बी सी आप कर लीजिए। मतलब आपको मैं ये बताने की कोशिश कर रहा हूं कैसे आप एब्सर्ड ऑप्शन को तलाश सकते हैं, और ये इसलिए होता है कि आपको एग्जामिनर हेल्प करता है इंडिया में, वो उतना पेशेंस नहीं रख पाता है कि उसको थोड़ा अच्छा से बनाए, वो उल्टा लिख दिया, एडॉप्शन ऑफ प्राइवेट को हटा के पब्लिक सेक्टर प्रैक्टिस।
Which of the following statement about the significance of public policy is correct? Correct क्या है पब्लिक पॉलिसी में? तो पब्लिक पॉलिसी का देखिएगा तो public policy help in achieving socio economic development सही है। Public policy help maintain national unity integrity, आप जानते हैं बहुत सारे ऐसे पॉलिसी बनते हैं जो कि यूनिटी इंटीग्रिटी को बढ़ावा देते हैं। Its basic purpose is to serve individual interest. अब यहाँ आके रुक जाइए, इसके आगे क्या है वो मामला भी मतलब भी नहीं है। Serve individual interest, no no no. Public policy मतलब public interest, not individual interest. Yes, it solve public problem, but it is not, purpose is not to serve individual interest, इसलिए इसको हटा दीजिए। Public policy aim at shaping the society for its betterment, बाकी सब अच्छे अच्छी बातें हो सकती हैं। तो ए, सी और डी को मार लीजिएगा। सॉरी, इसमें ए सी डी कहाँ है? Sorry A B D, sorry A B D, तो ये ठीक है। Which of the following are the salient feature of draft national water policy? अब इस टाइप के क्वेश्चन को मैं सिंपली हेड करता हूं, वैसे ही इसको पढ़ लीजिए, ये सभी सही है। अब ये इतना डिफिकल्ट है कि आप कैसे पॉलिसीज के बारे में सब कुछ जाने, कितने पॉलिसी के बारे में जाने। इसी तरह से हेल्थ पॉलिसी के बारे में पूछ दिया, ये तो और भी अर्बिट है, उसमें तो चलिए सभी सही था, आप गेस कर सकते हैं। यहाँ पे इन्होंने एक फिगर गलत दे दिया है मोर्टेलिटी रेट का, और उसके चलते ये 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 गलत हो गया है, ए बी सी सही है। ये सब डिफिकल्ट क्वेश्चन है। आ, अब यहाँ पे लेकिन ये उतना डिफिकल्ट नहीं है, आपको पता है कि विलकबाई जो है अभी जस्ट आपने देखा, अब यहाँ पे फिर देखिए कि कैसे ये बेध्यानी से क्वेश्चन सेट कर रहे हैं। वैसे ये कहना गलत होगा, होता है वो दूसरे साइकिल में हो, ये एक ही पेपर नहीं है, मैं भी कई बार भूल जाता हूं इस बात को। तो विलक विलकबाई का आपको पता है कि प्रिंसिपल ऑफ Public Administration उन्होंने बुक लिखा है जो कि सेकंड टेक्स्ट बुक है Public Administration में। तो सी का वन, सी का वन से देखते हैं क्या काम बन गया। यस, काम बन गया हमारा, सी का वन है, और तो हमको आगे देखने की जरूरत ही नहीं है, बाकी देखने की जरूरत नहीं है, आप बस मैच कर लीजिएगा। वैसे चूंकि यहाँ ड्वाइट वॉल्डो की बुक की आई है जो कि उन्होंने लिखा ideas and issues in public administration, और तो इसको थोड़ा सा देख लेते हैं क्योंकि ड्वाइट वॉल्डो के जो बुक हैं वो कई जगह आपको पूछे जा सकते हैं। इन्होंने लिखा है द एडमिनिस्ट्रेटिव स्टेट, इसका मैंने ईयर भी दे दिया, उसको सजाने भी आ सकता है, याद कर लीजिए, रट लीजिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट बुक है एडमिनिस्ट्रेटिव स्टेट, उससे भी इंपॉर्टेंट, उतना ही important the study of public administration 1955 में, enterprise of public administration some review, ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, पर्सपेक्टिव ऑन एडमिनिस्ट्रेशन 1956 में, और डेमोक्रेसी ब्यूरोक्रेसी एंड हिपोक्रेसी। अब आप देखिए ये नाम कितना अट्रैक्टिव लगता है, डेमोक्रेसी ब्यूरोक्रेसी हिपोक्रेसी, कैसा अनुप्रास है या एलिट्रेशन जैसा है। तो आपको ये सोचना चाहिए कि ये कोई ना कोई सेटर जरूर उठा के आपको UGC-NET में पूछ देगा कि ये बुक किसने लिखा है, या कहीं मैचिंग में आ जाएगा democracy bureaucracy hypocrisy, Dwight Waldo.
और वाल्डो के बारे में मैंने आपको बता ही दिया, फर्स्ट मिनोब्रुक कॉन्फ्रेंस याद रखिए, value in public administration, value, relevance, change agent, जो भी एनपीए के साथ जोड़ सकते हैं। एनपीए के हरबिंगर थे, हर्बर्ट साइमन से हमेशा उनका द्वंद रहा, ये सब याद रखिए। ये भी आसान है लेकिन मैंने मीडियम दिया है क्योंकि हो सकता है अपने आपको देखिए मोटिवेशन थ्योरी पढ़नी है आपके सिलेबस में, आप याद कीजिए अभी, तो उसमें ये सब तो एकदम बच्चे टाइप का सवाल है कि थ्योरी एक्स एंड वाई जो है आपको पता है ये मैकग्रेगर ने दिया है, बताएंगे क्या है थोड़ा सा वो भी। टू फैक्टर थ्योरी जो है हर्जबर्ग ने दिया है, hierarchy of need theory Maslow ने दिया है, थ्योरी ऑफ नीड्स जो है मैकलिन ने दिया है। अब इसमें आप देखेंगे कि जो है हर्जबर्ग का क्या था टू फैक्टर थ्योरी, उन्होंने कहा था कि एक जो फैक्टर होता है वो एम्प्लॉय को मोटिवेट करता है कुछ अच्छा करने के लिए, मोटिवेटिंग फैक्टर है। और दूसरा फैक्टर है जो यदि है तो कोई फर्क नहीं पड़ता, नहीं होने से वो डीमोटिवेट हो सकता है। तो ये टू फैक्टर थ्योरी उन्होंने दिया था। जैसे कि मान लीजिए कि लाइट, हीट, बैठने की व्यवस्था, ये सब यदि अच्छी नहीं है तो आपको एम्प्लॉय डीमोटिवेट हो जाएगा, है तो कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ता है, ये बस न्यूट्रल या निगेटिव फैक्टर है। दूसरा पॉजिटिव फैक्टर है, जैसे यदि आप इकोनॉमिक इंसेंटिव दें या नाश्ता जो है फ्री दें एम्प्लॉय को, ये सब पॉजिटिव फैक्टर हैं जो कि आपको इंसेंटिव यदि आप देते हैं तो प्रोडक्टिविटी बढ़ सकती है। टू फैक्टर थ्योरी है हर्जबर्ग का। और theory X and Y McGregor का बहुत इंटरेस्टिंग है, उसमें वो कहते हैं कि दो टाइप के एम्प्लॉय होते हैं, एम्प्लॉय एक्स एंड वाई। एक जो है एक्स जो होता है उसको आप पुश कीजिए, हमेशा आप धकेलिए, हमेशा रिमाइंड कीजिए, मॉनिटर कीजिए, धक्का मारिए, तब वो काम करता है, ठेला गाड़ी इसको कह सकते हैं। और वाई टाइप ऑफ एम्प्लॉय वो होता है जो सेल्फ मोटिवेटेड होता है, पैशनेट होता है, उसको आपको दूसरी तरह से केयर करना है, उसको आप ज्यादा क्लोज मॉनिटर कीजिएगा तो डीमोटिवेट हो जाएगा। तो थ्योरी एक्स एंड वाई है। मैस्लो का जो हायरार्की नीड है, मैंने कई जगह आपको पढ़ाया है, I hope आप लोगों को पता होगा। ये हायरार्की ऑफ नीड है, फिजिकल पहले नीड पूरी होनी चाहिए, रोटी कपड़ा और मकान की, यदि ये हो जाता है तो social belongingness, love, social relation, इसकी नीड पैदा होती है इंडिविजुअल में, यदि वो भी पूरा हो जाए तो आपको ईगो, प्रेस्टीज, ये सब की नीड होती है और वो भी पूरा हो जाए तो सेल्फ एक्चुअलाइजेशन, मतलब कि आप क्या हैं, सेल्फ रियलाइजेशन, अपना अपना लाइफ का जो इसेंस को अचीव करने की तरफ आप आगे बढ़ बढ़ते हैं, जैसे अभी नारायण मूर्ति हैं या बिल गेट्स हैं, उस लेवल में आप पहुंच जाते हैं। तो ये हायरार्की ऑफ नीड है और ये जानना इसलिए जरूरी है कि कोई एम्प्लॉय यदि इस लेवल पे है, रोटी कपड़ा और मकान पे, तो आप उसको बात करेंगे कि तुमको हम इंसेंटिव देंगे कि तुमको कोई समाज में पहचानेगा, तुम्हारा फोटो निकालेंगे, बेस्ट एम्प्लॉय, वो सबसे इंसेंटिव नहीं होगा, उसको इकोनॉमिक इंसेंटिव चाहिए। और यदि कोई एम्प्लॉय आपको इस लेवल पे पहुंच गया कि सेल्फ रियलाइजेशन है, तो उसको आप दो हजार चार हजार रुपये बढ़ा करके उसको इंसेंटिव देंगे, उससे वो इंसेंटिवाइज नहीं होगा। ये सब जानना चाहिए एक मैनेजर को। तो ये जो है मैस्लो का theory, hierarchy of need theory है। I am not explaining McClelland, आप देख लीजिएगा।
Make a sequence of decision making approach. तो डिसीजन मेकिंग अप्रोच जो साइमन ने भी दिया है और कई और लोगों ने दिया है, उसमें सबसे पहले जो है आप क्या करते हैं, प्रॉब्लम आइडेंटिफिकेशन जो है वो रिकॉग्निशन पहला स्टेप है फर्स्ट। उसके बाद आप क्या करते हैं, यहाँ पे आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि क्या पहले आप इन डिफाइन करते हैं अल्टरनेटिव को तब इंफॉर्मेशन जुटाते हैं। मैं भी कंफ्यूज हो रहा था, मुझे तो कई बार लगता है कि पहले आप अल्टरनेटिव डिफाइन करते हैं फिर अल्टरनेटिव के बारे में सभी इंफॉर्मेशन को जुटाते हैं, लेकिन चलिए ये कह रहा है कि इंफॉर्मेशन पहले लेते हैं, ठीक है, टू फिर डिफाइन करते हैं अल्टरनेटिव और फिर फाइनली जो अल्टरनेटिव आपको बेस्ट लगता है बेस्ड अपॉन द इंफॉर्मेशन उसको आप सेलेक्ट कर लेते हैं। ये चौथा है। अल्टरनेटिव को सेलेक्ट करना ही जो है वो चॉइस जो है उसको डिसीजन बोलते हैं। जैसे मान लीजिए कि आपको एक जूता खरीदना है, शू, तो <clears throat> सॉरी आपकी जो प्रॉब्लम है वो है कि शू आपका फट गया है, ये आपकी प्रॉब्लम आइडेंटिफाई, तो आपको शू नया खरीदना पड़ेगा, उसको सिलवा नहीं सकते, उसको बना नहीं सकते। अब आपके पास ऑप्शन है कि आप एडिडास खरीदिए, रेबॉक खरीदिए, आप कोई बाटा बाटा खरीदिए या कोई लोकल से बनवा लीजिए, बहुत सारे हैं। तो आप जो है अल्टरनेटिव आप सर्च करते हैं, इसको भी इंफॉर्मेशन भी कह सकते हैं या डिफाइन डिफाइनिंग अल्टरनेटिव। अब सभी अल्टरनेटिव बारे में आप जो है कॉस्ट बेनिफिट या उसके प्लस माइनस सोचते हैं कि इसमें कितना पैसा खर्च होगा, कहाँ जाके खरीदना पड़ेगा, एंड एक लिस्ट बनाते हैं सबका, और उसमें जो सबसे लीस्ट कॉस्टली और सबसे मोस्ट बेनिफिशियल जो आपको लगता है, मान लीजिए ये अल्टरनेटिव है, इसको आप सेलेक्ट कर लेते हैं, इस बात को, ये चॉइस को, और यही इसी को डिसीजन बोलते हैं। आप समझ गए होंगे, इसमें आप मैच कर लीजिए कौन सा आंसर सही है। Arrange the following four reports of Second Administrative Reform Committee in Commission in their sequential order. ये बहुत ही डिफिकल्ट अर्बिट क्वेश्चन है। पहले तो आपको second administrative reform committee, second ARC बोलते हैं, उसके जो पंद्रह रिपोर्ट हैं वो आपको पता होने चाहिए। फिर ये पता होने चाहिए कि वो पंद्रह किस सीक्वेंस में प्रेजेंट किए गए थे गवर्नमेंट को, कितना डिफिकल्ट है। लेकिन आगे के स्लाइड में मैंने पूरा पंद्रह दे दिया, आप उसको पढ़ लीजिए। ये जो चार हैं वो एकदम सीक्वेंस से वन टू थ्री फोर हैं, तो ये सीक्वेंस लगे हुए हैं। पहले उन्होंने सबसे पहले फर्स्ट रिपोर्ट दिया था राइट टू इंफॉर्मेशन, फिर unlocking human capital, crisis management, ethics in government, तो इसलिए एबीसीडी है। लेकिन ये तो आप, मैं जानता हूं इसलिए आसान है, वैसे आप जानना आसान नहीं है, लेकिन आगे आप देख लेंगे, एक बार यदि आप रट लेंगे, यदि आप में ताकत है इतनी रटने की, तो आगे इस टाइप के क्वेश्चन, अर्बिट क्वेश्चन को भी आप मार्क्स ला पाएंगे, नहीं तो आप छोड़ दीजिए, गेस कर लीजिए। Herbert Simon rejected principles of region reservation पे हम लोग हैं। Herbert Simon rejected principles of administration. For Simon these are merely proverbs. तो ये सही है, ये भी ट्रू है, ये भी ट्रू है, और ये इसको थोड़ा बहुत एक्सप्लेन भी करता है कि क्यों वो रिजेक्ट किया उन्होंने उसको। वो प्रोवर्ब, मिथ मानते थे कि कोई वो सब कुछ साइंटिफिक नहीं होता है, कोई प्रिंसिपल ऑफ जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो कोई यूनिवर्सल नहीं, कोई साइंस बेस्ड नहीं है, जस्ट ऐसे मिथ है, प्रोवर्ब है, सेइंग है, जस्ट लाइक दैट. तो इसलिए ये ए होगा। इजी क्वेश्चन हर्बर्ट साइमन पे।
यहाँ मैंने जो मैंने आपको बोला मैंने दे दिया, आपने देखा कि ये चार रिपोर्ट जो है, ये फर्स्ट जो पिछले स्लाइड में आपने देखा right to information master key to good governance, second report इनकी थी unlocking human capital entitlement and governance, फिर crisis management ethics in governance public order, पांचवी रिपोर्ट थी लोकल गवर्नेंस, सेवेंथ रिपोर्ट थी यहाँ पे थोड़ा ये fifth sorry fifth sixth sixth report local government, seventh capacity building and conflict resolution, फिर एट्थ है टेररिज्म पे, फिर सोशल कैपिटल पे, refurbishing of personnel administration and scaling new heights, promoting e governance, eleventh report था। एक जगह इतना भी अरबिट पूछा था कि कौन सा रिपोर्ट जो है वो ई गवर्नेंस पे सेकंड एआरसी का, तो इलेवेंथ रिपोर्ट। तो इससे काफी क्वेश्चन पूछा जाता है, एक बार रट लीजिए इसको। द स्मार्ट वे फॉरवर्ड ये भी पूछा जाता है, promoting e governance smart way forward, ये रिपोर्ट किस कमी, कमीशन ने दिया ये भी पूछा गया है। सिटीजन सेंट्रिक एडमिनिस्ट्रेशन, फिर organisational structure of government of India पे थर्टींथ रिपोर्ट थी, fourteenth report strengthening financial management system and fifteenth state and district administration. तो ये चूंकि इतना इंपॉर्टेंट है और इतना पूछा जा रहा है तो क्यों ना इसमें पांच मिनट में इसको रट लें और दो तीन बार एग्जाम के पहले रिवाइज कर लें, तो क्या प्रॉब्लम है। अब आते हैं नेक्स्ट साइकिल जो है जून 2019 साइकिल, ये हम लोग थर्ड साइकिल पे हैं। Reason assertion, there is no ideal number of person in a a supervisor can supervise, जिसको स्पैन ऑफ कंट्रोल बोलते हैं, हेनरी फायोल ने जो दिया है। मतलब एक सुपरवाइजर किसी ऑर्गेनाइजेशन में कितने सबऑर्डिनेट को डायरेक्टली हैंडल कर सकता है, पांच, दस, पंद्रह, इसका कोई फिक्स रूल नहीं है। ये इतनी चीजों पे डिपेंड करता है जो रीजन कहता है। The span of control varies dependent depending on factors like function, time, space, delegation of authority, कई चीजों पे सबऑर्डिनेट का कितना अकल है या एक्सपर्टाइज है, जो मैनेजर है उसकी कितनी एक्सपर्टाइज है, ऑर्गेनाइजेशन का कितना एज है, ऑर्गेनाइजेशन का स्ट्रक्चर कैसा है, and all kind of thing. तो इसलिए कोई फिक्स नहीं है, किसी ऑर्गेनाइजेशन में एक सुपरवाइजर पांच से अधिक को कंट्रोल नहीं करता और किसी में पंद्रह को भी कंट्रोल कर सकता है, इसलिए ये ए है, सही है, कोई ज्यादा दिक्कत नहीं है इसमें। Who among the following predicted that bureaucracy is likely to go out of use in wake of new social systems better suited to the 20th century demands of industrialization? तो अब ये अगेन जो है किसने कहा, मैंने हमेशा कहा ये बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन होता है और ये भी डिफिकल्ट है, ये वारेन बेनीज ने कहा। अब आप इसको जानते हैं और यदि क्वेश्चन रिपीट होता है जो होता है UGC-NET में, तो आपको बस आप जानते हैं, नहीं तो फिर आप गेस कर सकते हैं, इसके लिए तैयारी नहीं कर सकते। Which of the following theories is known as traditional theory? अब ये एक ऐसा क्वेश्चन इस पे कि क्वेश्चन मार्क है, क्योंकि ट्रेडिशनल थ्योरी तो क्या होता है, मतलब क्लासिकल थ्योरी कह लीजिए। जो ट्रेडिशनल थ्योरी है वो साइंटिफिक मैनेजमेंट थ्योरी है, ब्यूरोक्रेटिक थ्योरी है, ये सब ट्रेडिशनल है। देन ह्यूमन रिलेशन थ्योरी जो है नियो क्लासिकल हो जाता है, नियो ट्रेडिशनल। फिर बिहेवियरल थ्योरी या डिसीजन मेकिंग थ्योरी जो है वो एक तरह से मॉडर्न थ्योरी हो जाती है।
तो ट्रेडिशनल थ्योरी क्या, इन्होंने आंसर दे दिया ऑर्गेनाइजेशन थ्योरी। ऑर्गेनाइजेशन थ्योरी एक थ्योरी तो है नहीं, तो ऑर्गेनाइजेशन थ्योरी तो ऐसे डिसीजन मेकिंग थ्योरी से कई थ्योरी को का बंच है, और ये ट्रेडिशनल थ्योरी क्या है, ऑर्गेनाइजेशन थ्योरी मॉडर्न भी हो सकता है, तो इसलिए इसमें कुछ गड़बड़ है, मैं यही कहूंगा, क्योंकि इसमें दो आंसर मुझे सही लग रहे हैं, साइंटिफिक मैनेजमेंट थ्योरी, ब्यूरोक्रेटिक। एक दी जाना होगा तो I will go with scientific management theory as a traditional theory of public administration. Crisis, ये तो क्वेश्चन मैंने अपने गाइड में भी दिया था, ऑफकोर्स यहीं से लेके दिया था, ऐसा नहीं है क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है। जो डिफरेंट फेजेज हैं Public Administration की उसको मैच करने आया है। सबसे पहले देखिए पॉलिटिक्स एडमिनिस्ट्रेशन डाइकोटमी से ही शुरुआत होती है Public Administration की कहानी की, और ये जो है 1887 से जो वुड्रो विल्सन ने बुक लिखा था, उसी से आर्टिकल लिखा था स्टडी ऑफ Public Administration, उसी से जो है शुरू हो जाती है 1887 से 1926 तक Public Administration डाइकोटमी, मतलब कि administration is separate from politics, politics policy बनाएगा, एडमिनिस्ट्रेशन उसको सिंपली प्रोफेशनल साइंटिफिक वे में या न्यूट्रल वे में इंप्लीमेंट करेगा, जो वुड्रो विल्सन ने कहा था। ये 1926 तक चलता है। उसके बाद प्रिंसिपल, साइंटिफिक प्रिंसिपल जो एडमिनिस्ट्रेशन का, जिसको यूनिवर्सल प्रिंसिपल बनाने की कवायद शुरू हुई, जिसमें कि सारे ये लोग आ गए, गुलिक, उर्विक, फायोल, आप उसमें ब्यूरोक्रेटिक थ्योरी भी देख सकते हैं, साइंटिफिक मैनेजमेंट थ्योरी को उसका पार्ट भी मान सकते हैं। उसको चैलेंज किया गया साइमन एंड अदर के द्वारा 1938 से 47 तक। उसके बाद आइडेंटिटी क्राइसिस शुरू हो गई, कभी ये जो है यूनिवर्सिटी में Political Science डिपार्टमेंट के साथ जुड़ जाता था Public Administration, कभी मैनेजमेंट के साथ में। और जो पांचवा जो यहाँ नहीं दिया गया है फेज शुरू होता है, जो निकोलस हेनरी ने कहा है, वो पब्लिक पॉलिसी पर्सपेक्टिव है 1971 के बाद, जहां पे कि डाइकोटमी खत्म हो गई और जो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेटर है वो पॉलिटिक्स के साथ मिलके या पॉलिटिकल लीडरशिप के साथ मिलके पॉलिसी मेकिंग में भी उनका रोल काफी बढ़ता चला गया। अब इसको मैच कर लीजिएगा। Who among the following makes a distinction between public administration and private administration? ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है, कई जगह इसको पूछा गया है, इसलिए मैंने इस पे काफी इंफॉर्मेशन आपको दी है। मैं यहाँ एक्सप्लेन नहीं करूंगा, नहीं तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। यहाँ पे एल डी वाइट को केवल आप छोड़ दीजिए तो ये पॉल एप्पलबाई, साइमन, जोसिया स्टैम्प और पीटर ड्रकर को भी आप इसमें जोड़ सकते हैं। इन सब ने पब्लिक प्राइवेट एडमिनिस्ट्रेशन को अलग किया है। पब्लिक प्राइवेट एडमिनिस्ट्रेशन के बीच में बहुत सारे डिफरेंस हैं। जैसे एप्पलबाई का व्यू लीजिए तो Public Administration में पॉलिटिकल कैरेक्टर है, breadth of scope, impact and consideration बहुत विशाल है, पब्लिक अकाउंटेबिलिटी है जो प्राइवेट में नहीं है। जोसिया स्टैम्प के अनुसार जो Public Administration और प्राइवेट अलग हो जाता है, प्रिंसिपल ऑफ यूनिफॉर्मिटी है। Public Administration में principle of external financial control होता है, कई अलग अथॉरिटी फाइनेंशियल कंट्रोल करते हैं Public Administration को, सीएजी आपको पता है, और financial finance commission, parliament and others. Principle of public responsibility है, प्रिंसिपल ऑफ सर्विस मोटिव है, ये सब प्राइवेट में नहीं है। साइमन का भी व्यू जो है बहुत अच्छा है। Public Administration ब्यूरोक्रेटिक होता है, whereas private administration business like होता है। Public Administration पॉलिटिकल है, प्राइवेट एडमिनिस्ट्रेशन नॉन पॉलिटिकल है। Public administration is characterized by red tape, मतलब delay and rule regulation, while private administration is free from it. ये सब जो है डिफरेंसेज हैं, आप देख लीजिए। This very good question.
Who among the following summarizes the theme of new public administration under five heads? Relevance, value, social equity, change, client focus. को तो रट लीजिए पांच बार दस बार एग्जाम से पहले, ये कई जगह पूछा जाएगा। यही कोर थीम है न्यू Public Administration एनपीए का, और ये दिया था फ्रैंक मारिनी ने। वैसे तो पिता कह सकते हैं एनपीए के जो है ड्वाइट वॉल्डो हैं, लेकिन इसके जो सेनापति थे फ्रैंक मारिनी, याद कीजिए, towards a new public administration a the Minnowbrook perspective, Frank Marini लिखा था 1971 में। इन्होंने ही जो है फर्स्ट मिनोब्रुक कॉन्फ्रेंस 1968 में आयोजित भी करवाया था, तो वही answer. Which of the following are the main features of scientific management? Scientific management फिर से लौट के आता है। इसमें मेन फीचर देखिए, a single administrative science whose principles were applicable not only to businesses but also to government. यहां तक तो सही है, but also to religious and other organization, ये अति हो गया। तो एक्सट्रीम स्टेटमेंट, ट्रिक क्या है? कोई भी एक्सट्रीम स्टेटमेंट जनरली फॉल्स होगा। ये एक्सट्रीम स्टेटमेंट है कि रिलीजियस, अब चर्च में भी, मंदिर में भी, मस्जिद में भी क्या साइंटिफिक मैनेजमेंट लगेगा, तो इसलिए ये गलत है। बाकी सब सही है, functional foremanship, separation of planning and execution, yes, differential piece work plan, मतलब कि डिफरेंशियल जो जितना काम करेगा उतना उसको पैसा मिलेगा, तो ये तीनों सही है। बी सी डी सही है, ए गलत है, देख लीजिए। The book, The Intellectual Crisis in American Public Administration deals with. It's a very difficult question if you don't know, और बहुत जानना आसान नहीं है, लेकिन विंसेंट ऑस्ट्रम को आपको जानना जरूरी है। यदि आप UGC-NET एग्जाम दे रहे हैं तो ऑस्ट्रम को बिना जाने एग्जामिनेशन में मत बैठिए। विंसेंट विंसेंट ऑस्ट्रम जो है, उन्होंने पब्लिक चॉइस थ्योरी पे बहुत काम किया है। पब्लिक चॉइस थ्योरी क्या है Public Administration में? वैसे तो इकोनॉमिक्स से लिया गया है। उसमें यह है कि जब पब्लिक डिसीजन ली जाती है, जैसे पब्लिक पॉलिसी बनती है जैसे, या कोई भी सड़क बनने का डिसीजन है, कोई भी जो पब्लिक के लिए डिसीजन लिया जाता है, लेकिन डिसीजन लेने वाले जो होते हैं कुछ इंडिविजुअल होते हैं, और इंडिविजुअल कोई भी ऐसा ही काम करते हैं या ऐसा ही डिसीजन लेते हैं जिसमें उनका यूटिलिटी मैक्सिमाइज हो, उनका फायदा हो। ये पब्लिक चॉइस थ्योरी कहता है। हर इंडिविजुअल अपना यूटिलिटी को, अपना प्रेफरेंस को मैक्सिमाइज करना चाहता है, लेकिन जब वो पब्लिक के लिए भी डिसाइड करता है पांच लोग मिलकर के, तो वो कभी ऐसा डिसीजन नहीं लेगा जो उसको खुद को हार्म हो। तो इस तरह से इंस्टीट्यूशनल रूल रेगुलेशन बनने चाहिए डिसीजन मेकिंग की, कि इस बात को मद्देनजर रखते हुए भी डिसीजन ऐसा हो कि पांच लोग दें तो वो पब्लिक के लिए फायदा हो। इसी को पब्लिक चॉइस थ्योरी कहते हैं।
जो कि जॉन रॉल ने किया। जॉन रॉल का भी पब्लिक चॉइस थ्योरी है कि आप क्या करो कि आप उसको वेल ऑफ इग्नोरेंस कर दो, मतलब उसके आंख पे पट्टी है, उस डिसीजन मेकर को पता ही नहीं है कि वो गरीब है कि अमीर है, वो कौन से क्लास में है, कौन से कास्ट में है, कौन से जेंडर में है, कुछ उसको पता नहीं है, समाज के किस तबके से आता है, उसको क्या होगा। तो ऐसे में जब वो डिसीजन लेगा तो सोचेगा भाई हो सकता है सबसे गरीब हम ही हो, इसलिए ऐसा डिसीजन लो डिस्ट्रीब्यूशन का, distribution of wealth, income and offices की गरीब को सबसे अधिक फायदा हो। तो, तो पब्लिक चॉइस थ्योरी यही कहता है कि इस टाइप का आप व्यवस्था कीजिए किसी ऑर्गेनाइजेशन में डिसीजन मेकिंग का, कि ये जानते हुए कि हर इंडिविजुअल अपने ही इंटरेस्ट में डिसीजन लेगा, वो कभी पब्लिक इंटरेस्ट में नहीं लेगा, अपनी यूटिलिटी को ही मैक्सिमाइज करेगा, फिर भी जो कॉमन डिसीजन होगा वो पब्लिक के इंटरेस्ट में हो। यही ऑर्गेनाइजेशनल डिजाइन का चैलेंज है, ये इंस्टीट्यूशनल डिजाइन का। तो इस पे जो काम किया विंसेंट ऑनस्ट्रम ने किया है, और उन्होंने ही ये बुक लिखा है the intellectual crisis in American public administration. तो ये पब्लिक चॉइस अप्रोच के बारे में ये थीम है। डिफिकल्ट क्वेश्चन। ऑर्गेनाइजेशन में जो इंटरनल कम्युनिकेशन होता है, जैसे मेमो निकलती है, बातचीत होती है, फोन कॉल होता है, वो क्या केवल अपवर्ड होता है, मतलब कि सबऑर्डिनेट बॉस को बोलता है? नहीं, बॉस भी सबऑर्डिनेट को इंफॉर्मेशन देता है। केवल डाउनवर्ड होता है, केवल boss to subordinate, boss to subordinate? No, ऐसा नहीं है। अपवर्ड डाउनवर्ड दोनों होता है, यस होता है, ये अक्रॉस भी होता है। सेम लेवल पे भी दो एम्प्लॉय आपस में बात करते हैं, अपने बॉस से भी बात करते हैं और बॉस भी सबऑर्डिनेट से जो है बात करता है, कम्युनिकेट करता है। तो अपवर्ड, डाउनवर्ड, अक्रॉस। मैंने मीडियम दिया, इसको आप इजी भी बोल सकते हैं। Which of the following ways are suggested by Mary Parker Follett for resolving conflict in an organization? आपने मैरी पार्कर फॉलेट को पढ़ा है तो ये क्वेश्चन आपके लिए आसान, इजी होना चाहिए, क्योंकि उन्होंने तीन मेथड दिया है, domination, compromise and integration. Surrender नाम का नहीं दिया, यहाँ तीनों को मैंने जो एक्सप्लेन किया है। मतलब कॉन्फ्लिक्ट, उनका कहना है फॉलेट का कि कॉन्फ्लिक्ट रिजॉल्व जो है ऑर्गेनाइजेशन का इसेंशियल फंक्शन है, और कॉन्फ्लिक्ट जो है कंस्ट्रक्टिवली यदि रिजॉल्व करते हैं तो ऑर्गेनाइजेशन आगे बढ़ता है। कॉन्फ्लिक्ट रिजॉल्व करने के तीन तरीके हैं। डोमिनेशन में जो है एक पार्टी को आप दबा देते हैं तो एक जीतता है दूसरा हारता है, कॉन्फ्लिक्ट तो रिजॉल्व हो जाते हैं लेकिन नासूर की तरह वो पनपता रहता है, ऑर्गेनाइजेशन कभी आगे बढ़ता नहीं है। कंप्रोमाइज में दोनों पार्टी थोड़े थोड़े अपने ग्राउंड को सीड करते हैं लेकिन दोनों ही दुखी होकर के जो है कंप्रोमाइज करते हैं, ये भी अच्छा नहीं है। उनका कहना है इंटीग्रेट करो, ये एक सिंथेसिस होती है जो कि दोनों ही पार्टी को विन विन फील होता है। जो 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 कॉमन ग्राउंड होता है वो दोनों का हायर होता है। जैसे आपने पढ़ा ना डायलेक्टिक में कि थेसिस, एंटीथेसिस और सिंथेसिस, तो जो सिंथेसिस होता है वो यहाँ पे करने की कोशिश है, वो इंटीग्रेशन है, ये प्रेफरेबल है, ये मैरी पार्कर फोलेट का कहना है। Which of the following are the detrimental effect of corruption on development. Corruption तो हर तरह से डेट्रीमेंटल है, कॉमन सेंस से आप कह सकते हैं कि ये lower level of social services आपको देगा क्योंकि करप्शन है तो वो वेलफेयर ही खा जाएगा, लोअर इकोनॉमिक ग्रोथ होगी क्योंकि मनी डाइवर्ट हो रहा है, हायर टैक्स बर्डन होगा इसलिए क्योंकि आप पैसा दे रहे हो टैक्स में एक रुपया, लेकिन उसका मान लो पंद्रह रुपया तो बिचौलिए खा गए, तो आपको ज्यादा टैक्स देना पड़ेगा और कम सर्विस मिलेगी। अब यहाँ पे आके मैं भी थोड़ा चौंक गया कि lower opportunity for farmers to sell their product, और ये जो ऑफिशियल आंसर है उसने इसको भी सही ठहराया हुआ है। अब इसको क्या कह सकते हैं, लेकिन इसमें प्रॉब्लम इसलिए नहीं है कि यदि ए सही है, बी सही है, सी सही है, तो यहाँ कोई ऐसा ऑप्शन नहीं है जो कि ए बी सी है। यदि तीनों यदि आपको चुनना है तो डी आपको लेना ही पड़ेगा एज ए पैकेज। इसीलिए ये क्वेश्चन मैंने मीडियम दिया है, डिफिकल्ट या आर्बिट नहीं है, क्योंकि आपको ए बी सी एकदम सही है तो डी आपको जबरदस्ती आपको डी को लेना होगा, because there is no option A B C. Arrange the introduction of the following development program in an ascending order. अब ये एकदम अर्बिट है कि पहले कौन सी योजना, मतलब कौन सी स्कीम गवर्नमेंट का आया, ये आप खुद आंसर देख लीजिए। वैसे इसका आंसर ये सही है, अब इससे अधिक मुझे कुछ नहीं कहना है इसमें। मैं इस तरह के क्वेश्चन को तो अटेम्प्ट ही नहीं करूंगा किसी एग्जाम में, ना सलाह दूंगा। यदि आप में ताकत है तो congratulations. Which of the following traits have been introduced by the right to information in the politico administration system? ये अच्छा क्वेश्चन है। राइट टू इंफॉर्मेशन जब से आई है तब से कॉशन बढ़ गया है। कोई भी फाइल पे लिखने से, डिसीजन लेने से पहले ब्यूरोक्रेट सोचता है कि ये फाइल पब्लिक डोमेन में जा सकती है। केयर भी बढ़ा है। केयर कई तरीके से, पब्लिक ओपिनियन का केयर होता है, जो रूल रेगुलेशन की केयर होती है। विजिलेंस तो बहुत बढ़ गया क्योंकि तो पूरा विजिलेंस एक्टिविटी है। आपका फाइल कोई भी पब्लिक देख सकता है, नोट शीट देख सकता है, आपके काम को इंस्पेक्ट कर सकता है, तो विजिलेंस। लेकिन रेड टेपिज्म तो जस्ट अब यहाँ पे ये क्वेश्चन फिर वही है, एकदम एक बकवास। रेड टेपिज्म तो उल्टा है, इसने रेड टेपिज्म को घटाया है, right to information, red tapism बढ़ी नहीं है, तो इसलिए डी को आप निकाल दीजिए, ए बी सी को ले लीजिए, तो ठीक है। Arrange the following committee in chronological order. Again ये सब क्वेश्चन बहुत डिफिकल्ट होती है, ये सारे सिविल सर्विसेज के कमिटी हैं, मैंने यहाँ पे पूरा दे दिया है, आप इसको पढ़ लीजिए। सबसे पहले कोठारी कमेटी आती है, three state civil services examination की ये रिकमेंड करती है। फिर सतीश चंद्र कमेटी आती है नाइनटीन, उसने एसए इंट्रोड्यूस कर दिया। फिर अलग कमेटी आती है टू थाउजेंड, उसने सी सैट की बात की जो अभी होती है। होता कमेटी दो हज़ार चार में आई, उसने कहा एज इक्कीस से चौबीस कर दो, एप्टीट्यूड और लीडरशिप टेस्ट लो, अभी एप्टीट्यूड टेस्ट लिया जाता है। फिर सेकंड एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमेटी जिसके चेयरपर्सन वीरप्पा मोइली थे, दो हज़ार आठ में आई थी, ये सब पूछा जाता है इसलिए बता रहा हूँ, जिसका अभी आपने पंद्रह रिपोर्ट देखा, उसने कहा कि सी सैट होना चाहिए और जो प्रेजेंट मॉडल है वो भी उसी के बेसिस पे। इतने सारे कमेटी हैं, एक बार रट लीजिए, कहीं ना कहीं आपको यूज हो जाएगा।
Under the Lokpal and Lok Ayukta Act, a person can be appointed chairperson of Lokpal if she is has been the Chief Justice of India, सही है, has been a judge of the Supreme Court, सही है, has been an eminent person, ये भी सही है, लेकिन ये सही नहीं है। एडमिनिस्ट्रेटर 10 साल का एक्सपीरियंस नहीं होगा, जुडिशियल जरूर उसको होना चाहिए, डिफिकल्ट है, इसलिए ए बी सी इसका जो है सही हो जाएगा। Which of the which one of the following is the nodal ministry for National Human Right Commission? ये आप कॉमन सेंस से मार सकते हैं। ह्यूमन राइट कमीशन क्या करता है? कहीं पे कोई मर्डर हो गया, कहीं कोई वायलेशन, कोई एक्सप्लॉयटेशन, कहीं पे वायलेंस, कहीं पे किसी को सता रहा है, कोई किडनैप कर लिया, ये सारे जो हैं वो लॉ एंड ऑर्डर से जुड़े हुए मुद्दे होते हैं। आपको पता है कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, वही जो है internal security and law and order को भी देखती है, इसलिए आप इसमें देखेंगे कि और कोई मिनिस्ट्री इसमें बनती है नहीं। ये कॉमन सेंस से आप मार सकते हैं, यदि थोड़ी बहुत आपको इंडियन ब्यूरोक्रेसी का आइडिया है तो। Which one of the following services is not mentioned in the constitution? I don't know क्यों इन्होंने इस क्वेश्चन को इनवैलिड खुद ही डिक्लेयर कर दिया। इसके ऑफिशियल आंसर में डैश डैश लगा हुआ है, मतलब कि इसको इनवैलिड कर दिया है। वैसे जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें आईएफएस नाम नहीं है, ये है इंडियन जुडिशियल सर्विस है, इंडियन पुलिस सर्विस है और इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस है। ऑल इंडिया सर्विस आर्टिकल 312 में है, उसी में ये सब चीजें लिखी हुई हैं। Which of the following commission committee has recommended the creation of a district council in every district with representation representative from both urban and rural areas? अब ये बहुत ही डिफिकल्ट है कि इस टाइप का किसने कहा है। अब ये सारे जो है पंचायती राज के इंस्टीट्यूशन के लिए जो कमेटी बने थे वो सब हैं, एल एम सिंघवी, अशोक मेहता, बलवंत राय, लेकिन एक्चुअल में इसका आंसर है सेकेंड एआरसी। अब आप देख सकते हैं कि ये तीसरा चौथा क्वेश्चन है जो सेकेंड एआरसी से पूछा जा रहा है। सेकेंड एआरसी के बारे में आधा घंटा जो है नेट पे पढ़ लीजिए कहीं से भी, और आपको बहुत फायदा होगा। आपने देख लिया कि उसके पंद्रह जो रिपोर्ट हैं उसको यहां तक पूछा जाता है कि उसके सीक्वेंशियली अरेंज करें, यहां तक पूछा गया है। नीति आयोग क्या है? एक स्टाफ एजेंसी है कि लाइन एजेंसी है, ऑक्सिलरी एजेंसी है, नाइदर स्टाफ नाइन। अब देखिए लाइन वर्सेस स्टाफ पहले समझ लीजिए। लाइन फंक्शन क्या होता है? सबसे अच्छा एग्जांपल ये है कि ट्रेन, रेलवे सिस्टम लीजिए। रेलवे में जो ट्रेन का ड्राइवर है, गार्ड है, जो रेलवे का स्टेशन मास्टर है, ये सब लाइन फंक्शन है। मतलब जो एकदम कोर जो फंक्शन उस ऑर्गेनाइजेशन का करते हैं वो लाइन है। और जो सपोर्ट है, जैसे रेलवे का हॉस्पिटल है, रेलवे के लॉयर हैं, ये रेलवे के लिए मान लीजिए सिक्योरिटी का है, गार्ड है, ये सारे स्टाफ फंक्शन है। मतलब जो सपोर्ट फंक्शन देते हैं अधिकतर वो प्रोफेशनल होते हैं, lawyer, doctor, security agencies and all. तो वो जो है सपोर्ट स्टाफ या प्रोफेशनल, वो स्टाफ एजेंसी कहलाते हैं। तो अब आप देखेंगे नीति आयोग क्या है, एक एक्सपर्ट एजेंसी है। स्टाफ जो मिनिस्ट्रीज हैं वो लाइन है, जैसे टेलीकम्युनिकेशन है, एग्रीकल्चर है, मिनिस्ट्री ऑफ आईटी है, या कॉमर्स मिनिस्ट्री, ये सब लाइन फंक्शन है, वो पूरा एक, एक कोर जो जॉब है वो कर रहे हैं। नीति आयोग कोई कोर जॉब नहीं करती, इन सब मिनिस्ट्री को प्रोफेशनल हेल्प करती है, सलाह देती है, उसका प्रोग्राम इवेल्यूशन करती है, मैनेजमेंट सलाह देती है या पॉलिसी सलाह देती है। इसलिए ये एक स्टाफ एजेंसी, स्टाफ को हॉरिजॉन्टल दिखाते हैं और लाइन को जो है वर्टिकल, क्योंकि इसमें हायरार्की ऊपर से नीचे होती है, इसमें प्रोफेशनल जो है एक हॉरिजॉन्टली जुड़ते हैं, जैसे डॉक्टर का हेड हो गया, सिक्योरिटी का हेड हो गया, सेफ्टी का हेड हो गया, जो सपोर्ट स्टाफ है मान लीजिए हॉस्पिटल के हेड हो गए, तो वो सारे लॉयर हैं, तो वो सब जो हैं एक दूसरे से हॉरिजॉन्टली जुड़ते हैं, मतलब सेम लेवल पे उसके हेड जो है जुड़ते हैं, जबकि लाइन में जो है वो यूनिटी ऑफ कमांड होती है, मतलब हायरार्की होती है, ऊपर से नीचे तक आती है, इसलिए इसको वर्टिकल दिखाते हैं। अब हम लोग आ गए हैं दिसंबर 2018 साइकिल पे, ये चौथी साइकिल है, उसके बाद एक साइकिल और हम लोग देखेंगे। ओके, 2018 साइकिल, यदि अब तक आपको ये वीडियो बहुत लंबी लगने लगी हो तो मैं समझ सकता हूं, लेकिन होप कि ये यूजफुल होगा जैसे मेरे और वीडियोस होते हैं। Next question, Henri Fayol mentioned the following function of administration, put them in correct order. अब ये एक बहुत डिफिकल्ट है अगेन कि अब आप इसको याद रखिए कि उन्होंने पहले ऑर्गेनाइजिंग कहा कि पहले प्लानिंग कहा, तो अब रट लीजिए। अब ये तो मैं हमेशा अफसोस करता हूं कि इस तरह क्वेश्चन क्यों पूछे जाते हैं। हेनरी फेयोल ने जो फाइव फंक्शन जो कहा मैनेजमेंट एडमिनिस्ट्रेशन का, वो इस तरह से अरेंज है, planning, organising, command, coordination and control. तो सी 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 आप ऐसे भी याद कर सकते हैं, इसको ट्रिपल सी बाद में है, पी ओ ट्रिपल सी, तो आप इसको ऐसे पी ओ ट्रिपल सी से याद रख सकते हैं, तो इससे आपका काम बन जाएगा। ये क्वेश्चन आसान होना चाहिए। मायो जैसे ही आप देखें ह्यूमन रिलेशन थ्योरी, तो ए का थ्री, सॉरी यदि फंड छोटा है तो ए का थ्री से दो है, तो ये दो तो कट गए। अब इसमें देखा जाए हेनरी फेयोल ने जो है दिया है क्लासिकल थ्योरी ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। चलिए अब यहाँ देखते हैं, टेलर से देखते हैं साइंटिफिक मैनेजमेंट, डी का टू, तो डी का टू किसमें है, डी का टू इसमें है और ए का थ्री है, तो इससे हमारा काम जो है वो बन गया। बाकी को आप जस्ट मैच कर लीजिए। बी का वन है तो Henri Fayol classical theory of organisation, और निकोलस हेनरी को उन्होंने जोड़ा है न्यू पब्लिक मैनेजमेंट। कोई प्रॉब्लम नहीं, हमें तो दो से ही काम चल गया। ये ट्रिक को आप जो है हमेशा याद रखिए। Who among the following said, like physics or chemistry, administration is governed by principles? अब ये अगेन ये सब क्वेश्चन बहुत अरविट होता है, किसने कहा किसने कहा। वैसे ये लुथार गुलिक ने कहा है।
गुलिक के बारे में और जान लीजिए कि इन्होंने लुथार गुलिक एंड लैंडर उर्विक ने मिल करके लिखा था notes on theory of organisation 1937 में, जिसमें पॉस्ट कॉर्ब आया था जो कि दिया तो लुथार गुलिक ने था, लेकिन उर्विक का भी उसमें काफी योगदान था। साइमन जो है यहाँ पे आया, इसलिए बता रहे हैं, he called principle of administration myth proverb आपने देखा। और एल डी वाइट यहाँ पे आ रहा है, उसके बारे में जानिए कि उन्होंने first text book public administration का लिखा 1926 में, जिसका नाम था introduction to the study of public administration. ये सब एडिशनल इंफॉर्मेशन आपको हेल्प करेंगे अदर एग्जाम्स में। Which of the following statement were correct about development administration? Development administration से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। It is change oriented, ये सही है। It is objective, its objective are simple, एकदम wrong. Its objective are complex, क्योंकि ये बहुत सिंपल नहीं है कि लॉ एंड ऑर्डर करना है बस पुलिसिंग करनी है, इसका बहुत मल्टीपल हो जाता है। आपको डेवलपमेंट के मायने ही बहुत अलग हैं कि डेवलपमेंट क्या, लोगों को वेलफेयर देना है कि लोगों का बेसिक नीड पूरा करना है कि लोगों की इनकम बढ़ानी है, तो इसका ऑब्जेक्टिव बहुत कॉम्प्लेक्स होता है, ये नहीं है। It is dynamic and flexible सही है। It is concern with new task ये भी सही है, तो इसको छोड़ के बाकी सही है तो आप टिक मार लीजिएगा। डेवलपमेंट एडमिनिस्ट्रेशन uh, एक बुक लिखा था डेवलपमेंट एडमिनिस्ट्रेशन एडवर्ड वेडनर, उनके साथ में ऑफकोर्स स्पीच भी थे, लेकिन ये बुक माना जाता है कि एडवर्ड वेडनर का है डेवलपमेंट एडमिनिस्ट्रेशन। ये पिता कहलाते हैं डेवलपमेंट एडमिनिस्ट्रेशन के, इन्होंने डेवलपमेंट एडमिनिस्ट्रेशन पे काफी काम किया है। इसके अलावा कई जगह पे ऐसा भी कहा गया है कि यूएल गोस्वामी जो इंडिया के थे उन्होंने क्वाइन किया था टर्म डेवलपमेंट एडमिनिस्ट्रेशन। ये कई जगह आया है, कई जगह कंट्रोवर्शियल है, मैंने यहाँ दे दिया है। इसको आप मिला सकते हैं चेस्टर बर्नार्ड, इतना ज्यादा आपने इसी पेपर में, इन पेपर्स में देख लिया कि आपको पता होगा कि इन्होंने फंक्शंस ऑफ एग्जीक्यूटिव नाम की बुक लिखी है, तो ए का थ्री से क्या मैच करता है, तो ए का थ्री में दो है, ये भी है, ये भी है, तो दो तो गायब हो गया। अब फायोल जो है उन्होंने प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट दिया है, तो बी का टू किस में है, बी का टू इसमें है, हमारा काम बन गया। बाकी गुलिक और टेरी को आप जस्ट मिला लीजिए। Who among the following considered the concept of delegation as a mere myth of organization administrative theory? यदि आपने फॉलेट को पढ़ा हो तो फॉलेट कहती हैं कि जो जो अथॉरिटी होती है वो जॉब में निहित होती है, एक फंक्शन में निहित होती है, फंक्शनल अथॉरिटी है, वो किसी व्यक्ति में निहित नहीं होती है। और डेलीगेशन क्या होता है? डेलीगेशन तब होता है जबकि एक व्यक्ति में वो अथॉरिटी निहित हो तो आप किसी को डेलीगेट कर सकते हैं। चूंकि आप फंक्शन को डेलीगेट नहीं कर सकते हैं तो आप अथॉरिटी भी डेलीगेट नहीं कर सकते हैं, इसलिए डेलीगेशन ऑफ अथॉरिटी एक मिथ है as per Follett. Who among the following gave the bounded rationality model of decision making? ये एकदम आसान क्वेश्चन है, आप चीख के कह सकते हैं हर्बर्ट साइमन। हर्बर्ट साइमन का नाम आते ही बाउंडेड रैशनलिटी से बहुत सारे और क्वाइन कर लीजिए। सेटिस्फाइसिंग, Administrative man, good enough decision, ये सारे जो हैं वो हर्बर्ट साइमन से जुड़े हुए हैं। इसके अलावा उन्होंने एक तरह का वो लॉजिकल पॉजिटिविज्म के मेथड से जो है वो Public Administration को देखते हैं। हर्बर्ट साइमन से ये भी जान लीजिए कि वो फैक्ट और वैल्यू को सेपरेट करना चाहते थे। उनका कहना था कि जब तक आप फैक्ट को वैल्यू से सेपरेट नहीं करोगे, साइंस ऑफ Public Administration नहीं बन सकता है। Which of the following is the goal of scientific management? इसमें सब कुछ हो सकता है, जनरेटिंग एम्प्लॉयमेंट तो मतलब, लेकिन जो बेस्ट है जनरेटिंग एम्प्लॉयमेंट तो खैर कहना बहुत डिफिकल्ट है। हायर इंडस्ट्रियल एफिशिएंसी सबसे इंपॉर्टेंट है। सोशल वेलफेयर इसका कोई बड़ा पार्ट था नहीं, वेलफेयर वर्कर का था लेकिन वो बहुत बड़ा पार्ट नहीं था। तो हायर इंडस्ट्रियल एफिशिएंसी जो है ना वो सबसे प्रोडक्टिविटी बढ़ाना, एफिशिएंसी बढ़ाना एंड प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ाना साइंटिफिक मैनेजमेंट का सबसे बड़ा ऑब्जेक्टिव था। Which one of the following type of bureaucracy is found in the colonial rule? ये कॉमन सेंस से आप कर सकते हैं, जैसे रूल डोमिनेटेड ब्यूरोक्रेसी तो होनी चाहिए। क्या आपको लगता है कि अनरूली ब्यूरोक्रेसी होनी चाहिए? अभी भी रूल डोमिनेटेड ब्यूरोक्रेसी है। कास्ट ब्यूरोक्रेसी तो नहीं थी अंग्रेज के टाइम में, यदि आप थोड़ा बहुत भी याद रखें तो। पार्टी स्टेट ब्यूरोक्रेसी, ऐसा कुछ पॉलिटिकल पार्टी का तो दखल था नहीं। तो यहाँ पे क्या थी, ब्यूरोक्रेसी ही रूल करता था। आपको क्या था, वायसराय, गवर्नर जनरल क्या थे, वो तो ब्यूरोक्रेट ही तो थे, वही रूल कर रहे हैं, तो रूलिंग ब्यूरोक्रेसी थी। Who among the following said bureaucracy is the price of parliamentary democracy? अब इस टाइप की जो कि किसने कहा आपको पता है, मैं बार बार कहता हूं बहुत डिफिकल्ट होता है ये। वैसे जो है हर्बर्ट मॉरिसन ने कहा। आप जानते हैं तो जानते हैं, नहीं जानते तो नहीं जानते, इसलिए आप जानिए। इसलिए मैं आपको दे रहा हूं कि रैमसे मुइर का दो, ये इसलिए नहीं दे रहा हूं कि आपको जानना चाहिए, इसलिए दे रहा हूं कि ये पूछा गया है, तो पूछा गया है तो वो कॉपी पेस्ट होती है। रामसे म्यूर ने कहा था कि bureaucracy in England thrives under the cloak, मतलब cloth, cloak of ministerial responsibility, जो उसका आवरण, जो मिनिस्ट्रियल रिस्पॉन्सिबिलिटी के आवरण में जो है ब्यूरोक्रेसी थ्राइव करती है। इसी टाइप की बात है कि bureaucracy is the price of parliamentary. Muir ने यह भी कहा था कि dictatorship of cabinet in Britain, जो एग्जीक्यूटिव है उसका डिक्टेटरशिप हो गया है। और लॉर्ड हेवर्ड जो है उन्होंने कहा था कि कैबिनेट जो है एक न्यू डेस्पॉट है। ये दोनों एक ही तरह की बात है, ये सब याद कर लीजिए। अर्बिट क्वेश्चन है, लेकिन यदि आप एक बार याद कर लेते हैं और पूछा जाएगा तो आप मुस्कुराएंगे। In which of the following countries can a person enter the public service at almost any level and at almost any age? UK में ऐसा हो नहीं सकता है, वो इंडिया जैसा है, एक फिक्स्ड एज में आपको एग्जामिनेशन दे के आना पड़ता है। इंडिया में आपको पता है ऐसा तो होता है, लैटरल एंट्री अब शुरू हो गई है थोड़ी बहुत, लेकिन अभी भी नहीं है। फ्रांस में भी ऐसा नहीं है, यूएसए में ऐसा है, क्योंकि यूएसए में कोई ऐसी सिविल सर्विसेज एग्जाम नहीं होती है, वहां पे अचीवमेंट बेस्ड सिविल सर्विसेज है। यदि आपने मान लीजिए कि मेडिकल के फील्ड में आपने काफ़ी अच्छा कर लिया है, इकोनॉमिक्स में आपने काफ़ी अच्छा कर लिया है, तो आपको गवर्नमेंट में जो है इकोनॉमिक डिपार्टमेंट में ले आया जाएगा, आपको हेल्थ डिपार्टमेंट में ले आया जाएगा किसी भी एज में, फिर आप अंदर आ सकते हैं, फिर बाहर जाके प्रोफेशनल बन सकते हैं ये यूएसए में। Which of the following factors hinder the observance of administrative ethics by civil servant? इसका मायने क्या है कि एडमिनिस्ट्रेटिव इथिक्स क्या है कि जो एडमिनिस्ट्रेशन जिस रूल रेगुलेशन पे चलना चाहिए, जो उसकी ऑब्जेक्टिव है, उसको बनाए रखना, इससे कब आप डिग जाते हैं, इसमें से कौन से फैक्टर आपको परेशान करते हैं और आप एडमिनिस्ट्रेटिव इथिक्स मेंटेन नहीं कर पाते सिविल सर्वेंट। तो इसमें एनोनिमिटी कैसे, एनोनिमिटी से तो कोई प्रॉब्लम नहीं है आपको, हम्बलनेस होने से भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन इनडिफरेंटिज्म से है। मतलब यदि आप इनडिफरेंट है, मतलब आपको कोई फर्क नहीं पड़ता है, सड़क पे कोई लाश है और आप कलेक्टर हो, आपको फर्क नहीं पड़ता, कोई गरीब आदमी है उसको कोई लात मार रहा है और आप बगल से गुजर जाते हो, आप एडमिनिस्ट्रेटर हो, आपको फर्क नहीं पड़ता, तो ये तो आपका एडमिनिस्ट्रेटिव इथिक्स को हार्म करता है। ऑफिसियसनेस कैसे हार्म करता है मुझे समझ में नहीं आया, क्योंकि इसका आंसर है थ्री एंड फोर। ऑफिसियस का मतलब होता है कि आप को जो नहीं भी कहा गया वो भी आप करने के लिए आतुर हो जाते हो, कि आप volunteers one service where they are neither asked not needed, तो मतलब किसी के फटी में टांग अड़ाना, तो ये तो एडमिनिस्ट्रेटर का काम है, इसको तो करना पड़ता है, बट I don't know इसको भी उन्होंने माना है, आप इसको जैसे लीजिए, ये दो इसमें हिंडर करते हैं इस सेटर के अनुसार, मेरे अनुसार से नहीं, ऑफिसियसनेस नहीं। Which of the following committee was appointed as revitalization of Panchayati Raj Institution for Democracy and Development? Very difficult कि आप एक स्पेसिफिक बोलें कि ये नाम से किस पंचायती राज के कमेटी को बनाया गया, लेकिन यदि आप एल एम सिंघवी कमेटी को पढ़ेंगे नेट पे तो उसका नाम ही है उस कमेटी को, it was committee on revitalisation of Panchayati Raj institution for democracy and development. इस कमेटी का नाम ही था, हर कमेटी का एक नेम दिया जाता है लंबा सा, तो ये नेम इसका यही था, इसलिए इतना भी कोई डिफिकल्ट नहीं है। तो इसका मतलब यह है कि ये सारे जो कमेटी है, तो पहले पंचायती राज के सारे कमेटी को पढ़ जाइए, एक कमेटी को पढ़ने में अधिक से अधिक आपको आधा घंटा लगेगा, तो कितना हुआ, दो घंटे, ढाई घंटे, तीन घंटे, क्योंकि इससे आपको जो है दो से चार नंबर आपको जो है UGC-NET में आ जाएंगे, तो, तो आप समझ लीजिए कि इस पर कुछ घंटे तो दिए ही जा सकते हैं। उसका पूरा नाम पढ़ लीजिए, उसका ऑब्जेक्टिव पढ़ लीजिए, वो कब बना था, ईयर पढ़ लीजिए, उसने क्या रिकमेंडेशन दिया था, ये पढ़ लीजिए। Which committee recommended unified grading structure for British civil servant services? ये comparative Public Administration का क्वेश्चन है, जहां यूके, यूएसए इन सब के में कंपेयर किया जाता है। ये बहुत डिफिकल्ट है, इसका आंसर सही तो फुलटन कमेटी है। इसको आपके डिफिकल्टी को कम करने के लिए मैंने यहाँ सारे जो कमेटी हैं सिविल सर्विसेज रिफॉर्म के तहत उन्होंने किस किस पे रिकमेंडेशन मेन दिया है वो मैंने यहाँ पे लिख दिया है। जैसे नॉर्थ कोट ट्रैवलिंग कमेटी 1854 में इन्होंने मेरिट सिस्टम इंट्रोड्यूस किया। फुलटन कमेटी 1968 में थी, इन्होंने जर्नलिस्ट वर्सेस स्पेशलिस्ट के विवाद को टैकल किया। इनका कहना था कि स्पेशलिस्ट सिविल सर्वेंट होना चाहिए।
डोनाक मोर कमेटी जो है उन्होंने डेलीगेटेड लेजिस्लेशन पे काम किया था। Aston committee training of civil servant पे, और वेटलिज्म जो है एक परमानेंट काउंसिल होती है वहां पे ऑर्गेनाइजेशन में जो लेबर मैनेजमेंट इशू को सॉर्ट कर, सॉर्ट आउट करती है, वेटलिज्म कहते हैं। अब हम लोग आ गए हैं फाइनली जून 2018 साइकिल पे। इसमें बहुत ज्यादा क्वेश्चन नहीं है, इसलिए आप राहत की सांस ले सकते हैं। पहला ही क्वेश्चन जो है मीडियम मैंने रखा है, उसे आसान भी है। इकोलॉजिकल आपको पता है रिक्स की एग्रेरिया, ट्रांजिसिया, इंडस्ट्रिया, इसको याद भी कर लीजिए, कई जगह पूछा गया है। ये fused, prismatic and diffracted society है ये। देन इससे सी के टू से क्या मेरी कोई बात बनती है, तो सी के टू में जो है ये दो तो ठीक बन गया, तो दो मेरा खत्म हो गया। अब आते हैं बिहेवियरल, तो analysis of human behaviour and administrative setting, तो ए का जो है फोर, तो ए का फोर किस में है, इसमें है, तो इसमें मेरे हम लोगों का काम बन गया, आगे देखने की भी जरूरत नहीं है, आप देख लीजिए। जनरल सिस्टम मतलब कि जनरल सिस्टम जो बायोलॉजी से लिया गया है तो वो देख लीजिए। Which of the following are the features of new public management? दूसरी बार ये क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा, एक बार और पूछा गया था। कॉन्ट्रैक्टिंग आउट है, डिवोल्यूशन ऑफ अथॉरिटी है, फोकस ऑन परफॉर्मेंस अप्रेजल है, परफॉर्मेंस मेजरमेंट है, फोकस ऑन मैनेजमेंट है, तो सारा कुछ है, तो ठीक है, आसान क्वेश्चन है। हॉथोर्नियन एक्सपेरिमेंट का टाइम पीरियड क्या है, तो इसमें आप कंफ्यूज करेंगे, ये दोनों को तो आप उड़ा देंगे, लेकिन आप कंफ्यूज करेंगे इसमें और इसमें, तो आपको पता होना चाहिए कि late twenties and early thirties में हुआ था। थोड़ा मीडियम टाइप का है, लेकिन आपको याद होना चाहिए। Who among the following has criticized classical theory as homely proverb, myths, slogans and pompous identity? दूसरी बार पूछा जा रहा है ये क्वेश्चन, ऑफ कोर्स दूसरे साइकिल में ये हर्बर्ट साइमन ने कहा था, जो फैक्ट वैल्यू को सेपरेट करना चाहते थे। Who among the following said that behavior in administration, behavior in administration should be studied through psychoanalysis? अब ये कोई साइकोलॉजिस्ट ही बोलेगा, यहाँ पे साइकोलॉजिस्ट सबसे फेमस अब्राहम मैस्लो है, उन्होंने ही कहा, आप गेस कर सकते हैं। इन्होंने जो है हायरार्की ऑफ नीड जो मैंने आपको बताया वो थ्योरी इन्होंने दिया था। Who among the following describe bureaucracy as the continental nuisance? ये कई जगह पूछा गया है, ऑफकोर्स सोर्स यही है, इसी से लेकर के अलग अलग जगह पूछा गया होगा। थॉमस कार्लाइल ने इसको कहा है, तो इसको आप इसलिए मीडियम कह सकते हैं कि जब क्वेश्चन रिपीट होती है तो डिफिकल्ट नहीं रह जाता है। यूनिटी ऑफ कमांड का मतलब क्या होता है? मतलब एक सबॉर्डिनेट का एक ही बॉस, बस। ऐसा नहीं है कि किसी सबॉर्डिनेट को पता ही नहीं कि मेरा बॉस एक्स है कि वाई है। हर सबॉर्डिनेट को पता है कि बस एक ही बॉस को दुनिया में रिपोर्ट करना है, बॉस अकलौता होता है। तो that the subordinate will have only one supervisor, यही है, बाकी पढ़ लीजिएगा। The governor of a state in his capacity as administrator of an adjoining union territory discharges his function independently of, ये मैंने इसलिए ले लिया, वैसे तो इंडियन पॉलिटी में भी ले सकते थे क्योंकि Public Administration का पार्ट है।
कई बार ऐसा होता है कि गवर्नर मान लीजिए कि कोई तमिलनाडु का गवर्नर है और उसको साथ में जो है पुडुचेरी का जो कि यूनियन टेरिटरी है उसको एडमिनिस्ट्रेटर भी बना दिया जाता है। तो पुडुचेरी के केस में वो जो तमिलनाडु का जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है उसकी कोई सलाह उसको जरूरत नहीं है। यही ये कह रहा है स्टेट काउंसिल ऑफ मिनिस्टर से इंडिपेंडेंट, क्योंकि यूनियन टेरिटरी का जब वो काम देख रहा है तो वो प्रेसिडेंट के बिहाफ में देख रहा है और वो सेंट्रल गवर्नमेंट के बिहाफ में देख रहा है, उसको स्टेट गवर्नमेंट जो बगल में है उससे कोई नाता नहीं है। कॉमन सेंस का क्वेश्चन है। Which of the following are the factors determining the length of span of control? अभी आपने देखा कि स्पैन ऑफ कंट्रोल मतलब कि एक सुपरवाइजर कितने सबॉर्डिनेट को डायरेक्टली कंट्रोल कर सकता है, उसका कोई खास रूल नहीं है। चार से चौदह भी हो सकता है, डिपेंड करता है age of organisation, personality of the supervisor, calibre of the subordinate, organisational structure, calibre of the boss, तो सारा इसमें जो है सही है। Which of the following are the benefits of e governance? यदि आप ई गवर्नेंस का देखेंगे, उसको पढ़ेंगे तो आपको बहुत आसान ये क्वेश्चन है। It makes government more accountable, yes. It minimizes people's participation in government affair, no. Minimizes क्या? It increases people's participation. It encourages bureaucratic tendency, no. It reduces bureaucratic tendency. It lowers transaction cost, yes. It helps in building trust between government and citizen. तो इन दो को निकाल दीजिए, बाकी ले लीजिए। अब इसमें देखिए ट्रिक मैं बताता हूं आपको, ट्रिक कैसे है कि यदि आप ये कहेंगे कि इट इंकरेजेस ब्यूरोक्रेटिक टेंडेंसी, तो आप कहेंगे ये कभी हो ही नहीं सकता ई गवर्नेंस ब्यूरोक्रेटिक टेंडेंसी हुआ। इसका मतलब सी जिसमें है उसको गलत कर दीजिए, इसमें सी है हटा दीजिए, इसमें सी है हटा दीजिए, तो आपको दो ही बचा। अब ये है कि आपको it lower transaction cost, D, अब डी होना जो है बी ले लीजिए, it minimizes people's participation, B को भी नहीं होना है तो बी को भी हटा दीजिए, इसमें से बी भी हटा दिया तो एक ही बच जाता है। मतलब एलिमिनेशन जो है वो ज्यादा आसान है सिलेक्शन से। मैं ये आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं, कई बार एलिमिनेशन से देखिए। मैं ये भी आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं कि एमसीक्यू में यदि आप 30% क्वेश्चन एब्सोल्युटली जानते हैं, एब्सोल्यूट जानने का मतलब ये होता है कि मैं केवल जानता हूं, ठीक ठीक ठीक, मैं कोई गेस नहीं कर रहा, एलिमिनेट नहीं कर रहा, इसका मतलब है कि आप 60% नंबर लाएंगे। मेरी बात को ध्यान से समझिए। यदि आपने एक्सटेंसिव पढ़ाई की है तो बाकी जो आधे जो आपको नंबर आते हैं वो आपके गेस वर्क, एलिमिनेशन और इंटेलिजेंट वे में कैसे आप एलिमिनेट करते हैं, इससे आपको आता है। 30% ही आप 100% श्योर होकर के जानते हैं। Region assertion question, according to Glenn Stahl, unless the recruitment is sound, there is very little hope for recruiting a first rate staff. अब इस टाइप के को आप गलत नहीं ठहरा सकते, ये भी एक रूल है। ऐसा स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन सेटर कहाँ से लाएगा कि वो गलत बोलेगा, तो उसको आप ट्रू मान सकते हैं। Trick, he consider recruitment as the corner stone of whole public personnel structure. यदि कोई आदमी ये बात कह रहा है तो ये बात तो सही होगी ही। अब देखिए मेरे अनुसार से तो ये ए होना चाहिए, जो ट्रेंड है कि अपने आप में तो रीजन सही है ही, एजर्शन भी सही है और ये उसको एक्सप्लेन भी कर रहा है, लेकिन यहाँ आकर के इनका जाग या बुद्धि की ये बी है, मतलब ये एक्सप्लेन नहीं कर रहा है। It is a very thin line कि कहाँ सेटर सोचता है कि एक्सप्लेन कर रहा है रीजन एजर्शन को, कहाँ नहीं कर रहा है। अब आप इस पे खुद थोड़ा सोचिए, एग्जामिनेशन तक बहुत संभल के इस पे एक्ट कीजिए। ये भी क्वेश्चन उसी टाइप का है। Classical theory views organisation as a formal structure of authority based on universal principle. True है, ऐसा ही है। Classical theory view human beings who run an organisation as mere cogs in the machine, scientific management theory है। यस, ये भी ट्रू है। और मेरे अनुसार से ये जो है एक इसको एक्सप्लेन भी करता है, तो ये होना चाहिए। लेकिन जैसा मैंने कहा कि ये सेटर अलग ही रो में था, इसका कहना था नहीं जब तक बिल्कुल एक्सप्लेन नहीं करेगा तब तक हम नहीं मानेंगे, तो उसने बी दिया है। तो ये बहुत कंफ्यूजिंग है कि ए चुना जाए या बी चुना जाए। फाइनल क्वेश्चन परहैप्स, या एक, एक और हो सकता है हो। स्पैन ऑफ कंट्रोल, आप जानते हैं ये होता है कि स्पैन ऑफ कंट्रोल जो है वो सुपरविजन है, हायरार्की फ्लो ऑफ अथॉरिटी या थ्रू प्रॉपर चैनल है, डेलीगेशन, डेलीगेशन। अब यहाँ से आते हैं हम लोग, unity of command one single boss, इससे हम लोग मैच करते हैं डी के टू से। तो डी के टू में जो है ये है, ये है, ये दो तो खत्म हो गया। अब हम लोग आते हैं डेलीगेशन से, तो डेलीगेशन जो है फ्लो ऑफ अथॉरिटी है, तो सी का आप फोर कर सकते हैं, तो ये सही दिखता है। इसमें ए का वन है सुपरविजन और बी का हायरार्की फ्लो, बी का हायरार्की थ्रू प्रॉपर चैनल है, तो चलिए ये ठीक है, आसान है, ज्यादा मुश्किल नहीं है इसको मिलाना। Seventy third and seventy fourth amendment act have resulted in, आपको पता है पंचायती राज और म्यूनिसिपैलिटी के एक्ट हैं, ये ट्रांसपेरेंसी लाया, अकाउंटेबिलिटी लाया, जेंडर को एम्पावर किया क्योंकि इसने थर्टी थ्री परसेंट रिजर्वेशन दिया, डीपनिंग ऑफ डेमोक्रेसी किया इन्होंने, तो सारा कुछ इसका जो है वो सही है। After independence the role of district magistrate has undergone a substantial change mainly due to, अब इन्होंने कहा है कि देखिए आजादी के बाद से डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट का रोल बहुत चेंज हो गया। इनफैक्ट उसको चेंज नाम करके डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर कर दिया गया और बहुत सारे और चेंज हुए हैं। वो डेवलपमेंट एडमिनिस्ट्रेशन देखने लगा और उसका रोल काफी वेलफेयर के तरफ हो गया, बेसिक नीड हो गया, प्रोजेक्ट को कंप्लीट करना है एंड ऑल। उसका रोल केवल लॉ एंड ऑर्डर तक सीमित नहीं रह गया। तो ये जो चेंजेज हुए हैं वो डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन इसमें सबसे बड़ा रोल है, और जो नेचर ऑफ जो गवर्नेंस चेंज हुआ है। लेकिन इसका ऑफिशियल आंसर है role of mass media. I don't know, मैं तो इसके साथ जाता, लेकिन इन्होंने ये आंसर सही दिया है, ये ऑफिशियल आंसर है, आप चेक कर लीजिए।
The report right to information master key to good governance, अभी आपने जस्ट देखा कि ये जो है वन ऑफ द रिपोर्ट है और ये फर्स्ट रिपोर्ट है सेकंड एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन का, जिसके चेयरमैन वीरप्पा मोइली थे, जो 2008 में बनी थी। तो ये अब आपके लिए आसान हो गया ये सेकंड एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन। जैसा मैंने बोला उसको रट लीजिए, आपका काफी सारा क्वेश्चन उससे बनेगा। Which one of the following commission committee thinkers have identified 27 mode of corruption? ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है, ये सेंट्रल विजिलेंस आप कंफ्यूज करेंगे इसी दो में, क्योंकि सांथानाम कमेटी जो है वो कमेटी ही करप्शन पे बनी थी, तो आपको लगेगा 27 मोड ऑफ करप्शन यदि आप जानते हैं तो। और सेंट्रल विजिलेंस कमीशन तो का काम ही यही है कि करप्शन के मोड को जानना, लेकिन ये सेंट्रल विजिलेंस कमीशन इसका सही आंसर है। The joint consultative machinery in India was established on the recommendation of joint. JCM होता क्या है? JCM में एक तरफ जो है स्टाफ साइड, मतलब जो एम्प्लॉय हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के वो होते हैं, उसका रिप्रेजेंटेटिव और लीडर चुन लेते हैं, और दूसरी तरफ जो कैबिनेट सेक्रेटरी या जो सबसे टॉप ब्यूरोक्रेट होते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के, ये और कुछ और Public Administrator मिलकर के एक ज्वाइंट मीटिंग करते हैं, जिसमें कि salary, compensation, allowances, terms and condition of central government worker, उनकी फैसिलिटी, इन सब पे चर्चा होती है। इसको जेसीएम बोलते हैं। और ये सेकंड पे कमीशन की uh, के सजेशन पे बना था। ये बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन है। Which of the following commission committee has identified weak governance as the main reason for corruption in India? Again ये भी बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन है। ये सेकंड एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन कितनी बार आ रहा है आप देख रहे हैं। सेकंड एआरसी इतना इंपॉर्टेंट है कि एक घंटा दे करके उसके बारे में सब कुछ पढ़ लीजिए। और सांथानाम कमेटी 1964 में रिपोर्ट दी थी, इसी के बेसिस पे सीवीसी बना था। ये एंटी करप्शन कमेटी है। अब हम लोग स्टूडेंट पहुंच गए हैं अपने एनालिसिस पार्ट पे। इसमें दो स्लाइड में करते हैं। ऑफ कोर्स ये लंबा है लेकिन ये इंपॉर्टेंट है। इसको मैंने ये देखा कि इसमें से कितने इजी हैं, तो केवल तेरह क्वेश्चन मुझे इजी मिले आउट ऑफ 77, तो 17% इजी है। मीडियम सबसे ज्यादा है 48%, 37 क्वेश्चन जो है वो मीडियम है, मतलब कि बीच बीच के क्वेश्चन है। और डिफिकल्ट या अर्बिट क्वेश्चन भी 27 काफी अच्छे खासे नंबर में 35 है आउट ऑफ 77। अब यदि इन दोनों को जोड़ लीजिए तो आपको 65% जो है इजी टू मीडियम है। आपको पता है कि नेट क्वालिफाई करने के लिए 61% से ऊपर में आप क्वालिफाई कर जाते हैं, इवन 58, 59 पे भी आप क्वालिफाई करते हैं। इसका मतलब क्या है कि आप अर्बिट या डिफिकल्ट क्वेश्चन को एक भी ना गेस करें तब भी आप क्वालिफाई कर सकते हैं, यदि आप सारे इजी मीडियम को मार लीजिए। ऐसा तो होगा नहीं, तो कुछ डिफिकल्ट को आप गेस करना पड़ेगा आपको क्वालिफाई करने के लिए। दूसरी बात मैं ये कहना चाहता हूं कि 77 नंबर क्वेश्चन पूछा है करीब 500 क्वेश्चन में। इसका मतलब है कि ये वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट और इंडियन पॉलिटिकल थॉट या पॉलिटिकल थ्योरी, ये तीन मैंने आपको अभी थीम वाइज किया, उन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो है Public Administration है, क्योंकि इससे ज्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं।
इसकी तैयारी कैसे करें, इस पे मैं कुछ थॉट मैं अभी आपको दे, दे सकता हूं कि आप पहले तो कॉन्सेप्ट जरूर बिल्ड करें, जो एक्सटेंसिव स्टडी करें। एक्सटेंसिव स्टडी मतलब होता है कि जितनी मर्जी उतना पढ़ लें। इंटेंसिव का मतलब होता है फोकस स्टडी, जो ऐसे टाइप क्वेश्चन के लिए करना पड़ता है। यहाँ आपको फोकस स्टडी नहीं करनी है, कुछ भी जो भी उस जो सिलेबस में थीम है उसको कुछ भी उस पर पढ़े जा रहे हैं, कुछ भी पढ़े जा रहे हैं, क्योंकि पता नहीं क्या पूछते हैं। तो एक्सटेंसिव स्टडी कीजिए each theme topic in the syllabus. इसके अलावा जो POL SCIENCE HELP के वीडियो जो कि करीब 60-70% सिलेबस कवर करते हैं, उसको 2-3 बार देख लीजिए, सबसे अच्छा रिसोर्स है। और अपनी नोट और कॉन्सेप्ट मैप बनाइए, मैंने आपको बताया है दी लास्ट मिनट गाइड आपने खरीदा हो तो उसमें मैंने आपको बताया कॉन्सेप्ट मैप कैसा होता है, उसको बनाइए और उसको बार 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 अभी से लेकर एग्जामिनेशन तक उसको रिवाइज कीजिए सुबह शाम। देन कुछ टिप्स एंड ट्रिक जो मैं हमेशा बताता रहता हूँ, उसको फार्मूला टाइप से आप यूज कर सकते हैं। मैचिंग टाइप में आप गेम खेलिए, मैचिंग गेम आपने देखा, मैंने अभी एक्सप्लेन में नहीं कर रहा हूँ। एलिमिनेशन टेक्निक अपनाइए, एब्सर्ड ऑप्शन को देखिए मैं कैसे एलिमिनेट करता था। जो स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन होते हैं उसमें जो सबसे बड़े स्टेटमेंट होते हैं जनरली वही करेक्ट होते हैं। जो स्पेसिफिक फैक्चुअल स्टेटमेंट जो होता है वो जनरली करेक्ट होता है, क्योंकि सेटर उसको चेंज नहीं कर पाता है। यदि आपका दोनों ऑप्शन करेक्ट बोथ हो या ऑल ऑप्शन हो तो उस पर गौर कीजिएगा, वो ज्यादा सही होने का चांस होता है। और रीजन एजर्शन में एकदम ध्यान से दीजिएगा, ए और बी ऑप्शन में ध्यान से चुनिएगा, यहाँ पे कंफ्यूजन सेटर को भी खुद रहता है। और मेरा ये कहना है कि कोई कोचिंग इंस्टीट्यूट और ये सब जो आपको क्वेश्चन बोलते हैं कि UGC-NET का प्रैक्टिस करो, उसमें डिफिकल्टी ये होती है कि वो लेवल मैच नहीं कर पाते हैं। यदि लेवल मैचिंग है तब तो उससे प्रैक्टिस आपको फायदा होगा, नहीं तो बेस्ट ये है कि खुद ही Past Year Paper कम से कम आपके 15-20 तो आपके पब्लिक डोमेन में है। मैं तो 5 साइकिल के तो मैं करा रहा हूँ, 15-20 साइकिल के आप प्रैक्टिस कर लीजिए, मतलब कि 2000 क्वेश्चन, उससे अधिक आपको जरूरत नहीं है। तो Past Year Paper ही एक्चुअल एग्जामिनेशन जैसे माहौल बना करके 3 घंटे में उसको या 2 घंटे जो भी है उसमें सॉल्व कीजिए, ना कि किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट का, क्योंकि वो लेवल मैचिंग नहीं हो पाता है। So this is the way to prepare for, यहाँ डब्ल्यूपीटी गलत लिखा हुआ है, कॉपी पेस्ट है, for public administration. And thank you. यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इसको शेयर करें, सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स को बोले। ये ना सोचे कि मुझे तो बहुत वीडियो पसंद आया, मैं दूसरे को बोलूंगा तो वो कॉम्पिटिटिव। नो, नॉलेज केवल शेयर करने से बढ़ता है, रखने से घटता है। और कमेंट करें, मैं आपको कमेंट के जवाब देने की कोशिश करता हूँ। वेबसाइट पे जाएं, बहुत सारे मटेरियल हैं, ईमेल लिखें, मैं डेफिनेटली जवाब देता हूँ। टेलीग्राम चैनल अभी वन वे है, लेकिन आप वहां जाएं आपको सूचना मिलेगी। ट्विटर टू वे है, आप डायरेक्ट मैसेज मुझे भेज सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बहुत जल्द मिलेंगे सीपी कंपैरेटिव पॉलिटिक्स थीम के साथ में। बाय।